Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 28th of December 2022. तो गाइस आज है तारीख 28 दिसंबर 2022 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को, कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का PDF चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का PDF मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का PDF मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है, नेपाल को काफ़ी न्यूज़ में है तो इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following is geographically closest to Great Nicobar. नीचे ऑप्शन में आपको चार अलग अलग जगह के नाम दिए गए हैं। इन चारों प्लेसेस में से कौन सी ऐसी प्लेस है जो कि ग्रेट निकोबार के जस्ट पास में है? Option number A Sumatra, option number B Borneo, option number C Java या फिर ऑप्शन नंबर डी श्रीलंका। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बाकी जो आज का थंबनेल वाला आर्टिकल है इसको हम अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि चार्जर्स को लेकर क्या क्या गवर्नमेंट यहाँ पर करने वाली है और क्यों कर रही है, वो सब कुछ आगे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले जब आज का आप लोग फ्रंट पेज देखोगे तो यहाँ पर सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल निकल कर आता है वो है ये वाला। तो जो नेसल वैक्सीन है ये बेसिकली अवेलेबल हो चुकी है और अभी पूरी तरह से अवेलेबल नहीं हुई है। प्राइवेट सेक्टर के अंदर में लगभग जनवरी से ये अवेलेबल हो जाएगी। तो वैक्सीन्स के बारे में हमने काफ़ी चर्चा करी है कोविड के समय में। अब हुआ क्या है, यहाँ पर एक और नई प्रकार की वैक्सीन को लेकर आया गया, इसको हम लोग नेसल वैक्सीन बोल रहे हैं। इसका नाम अलग है, ये बेसिकली बस खाली कैसे काम करेगी उसके बारे में ये बताता है। नेसल वैक्सीन नाम से ही पता चल रहा है, इस वैक्सीन को हम लोग नोज़ के थ्रू देने वाले हैं, तो नाक के थ्रू यहाँ पर वैक्सीन दी जाएगी। तो अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अगले ही महीने यानी जनवरी में ही लगभग एक दो सप्ताह बाद जो हमारे प्राइवेट सेंटर्स हैं उन प्राइवेट सेंटर में आठ सौ रुपये की वैक्सीन मिला करेगी, जिस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में निकल कर आ चुकी है।
अब इस वैक्सीन को किसने बनाया है? हैदराबाद की ही एक कंपनी है भारत बायोटेक, आपने ज़रूर से ये नाम सुना होगा कोविड के समय में। तो इन्होंने कल ही इस चीज़ के बारे में मेंशन किया है कि जो कोविड नाइन्टीन की ये नेसल वैक्सीन है इसको प्राइवेट सेंटर्स में आठ सौ रुपये तक की यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। और जो गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ हैं यानी सरकारी तौर पर अगर हम देखें तो लगभग तीन सौ पच्चीस रुपये तक की जो वैक्सीन है ये अवेलेबल करवाई जाएंगी। जनवरी में यहाँ पर ये वैक्सीन मिलने वाली है, लगभग दो तीन सप्ताह बाद यहाँ पर इन वैक्सीन्स को प्रोवाइड करवाया जाएगा। अब ये जो नेसल वैक्सीन है ये तो आपने इसका फॉर्म समझाया कि हाँ नाक के थ्रू दी जाएगी, लेकिन इसका असल में नाम क्या है? इसका नाम है इनकोवैक, इनकोवैक, ये ध्यान रखना, I N C O V A double C, ये इसका नाम है। ये वैक्सीन अभी के लिए लगभग 18 साल से जो ऊपर वाले लोग हैं उनको ये प्रोवाइड करवाई जाएगी और ये दुनिया की पहली इंट्रानेसल वैक्सीन है, यानी जो नोज़ के थ्रू वैक्सीन दी जाएगी against the novel corona virus. ध्यान रखना, दुनिया की पहली एक ऐसी वैक्सीन इंट्रानेसल वैक्सीन जिसको भारत ने ही डेवलप किया है और इसका नाम है इनकोवैक। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है कि ये जो वैक्सीन है ना, ये कैसे दी जाएगी? ये बेसिकली हेट्रोलोगस बूस्टर डोज के फॉर्म में दी जाएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है हेट्रोलोगस। तो हेट्रोलोगस क्या होता है अभी मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा। इतनी बात पहले आप लोगों ने यहाँ पर पढ़ ली है, यानी करंट इशू आपने समझ लिया है कि जो वैक्सीन है प्राइवेट सेंटर्स के अंदर अवेलेबल होगी, इस चक्कर में न्यूज़ में आ चुकी है। करना क्या है, नाम ध्यान रखना और कैसे वर्क करेगी ये ध्यान रखना। अब आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर। भारत बायोटेक कंपनी ने इसको बनाया है, इसको हम लोग इनकोवैक के नाम से जान रहे हैं, या फिर इसके साथ साथ इसका जो नाम है B B V one five four करके यहाँ पर इसका नाम दिया गया है। दुनिया की पहली इंटरनेशनल वैक्सीन है जिसको यहाँ पे अप्रूव किया गया था, ठीक है, कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए। इंपॉर्टेंस की बात करें तो इस वैक्सीन को हम लोग नोज़ के थ्रू देंगे, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जैसे बाकी सारी वैक्सीन्स के अंदर आपको पता होगा सुई का इस्तेमाल किया जा रहा था, उससे यहाँ पर वैक्सीन दी जा रही थी, वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर आप देखोगे ये वैक्सीन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है ओमिक्रॉन वेरिएंट्स के अगेंस्ट में भी। जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है कोविड का खतरनाक वेरिएंट है, इसके अगेंस्ट भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। आपका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है ना, उस रेस्पिरेटरी सिस्टम का जो अपर स्टेज है, ऊपर वाला जो हिस्सा है, इसको यहाँ पर बचाएगी ये वैक्सीन। और उस पर्टिकुलर सिस्टम के अंदर में ये जो वैक्सीन है, ये जो बेसिकली वायरस है वो एंटर नहीं कर पाएगा। आपको पता होगा जो वायरस है वो हमारे नोज़ के थ्रू ही एंटर करता है, तो उसको यहाँ पर अच्छी तरीके से हटा सकती है या फिर उससे लड़ने में अच्छी तरीके से मदद कर सकती है ये वैक्सीन। तो ठीक है, ये बात यहाँ पे क्लियर हो गई। तो इस वैक्सीन का काम क्या होगा, ये आपके बॉडी के अंदर जो खासकर अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम है ना, ऊपरी वाला जो भाग है, यहाँ पर जो लोकल बॉडी एंटीबॉडीज़ है इसको प्रोड्यूस करने का काम करेगी। और ये एंटीबॉडीज़ क्या करेंगी, ये बेसिकली वायरस को मात देने का काम करेंगी। ये वैक्सीन बेसिकली यहाँ पर एक लोकल इम्यूनिटी देने का काम करेगी, क्योंकि नाक के अंदर से जो वायरस है वो एंटर कर रहा है, वहाँ पर आप कह सकते हो इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाने का भी ये काम करने वाली है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बूस्टर डोज की अगर हम लोग बात करें तो मैंने आपको बताया ये क्या है, ये बेसिकली एक सेकेंड हेट्रोलोगस बूस्टर है। अब इसका मतलब क्या है हम समझते हैं। देखो जैसे बाकी सारी वैक्सीन्स लगी हैं ना, काफ़ी सारे लोगों ने कोविशील्ड लगवाई होगी, काफ़ी सारे लोगों ने कोवैक्सीन लगवाई होंगी, तो उसमें जो डोजेस दी गई हैं, दो दो डोजेस लगी होंगी, वो दोनों सिमिलर डोज हैं, यानी पहली डोज दूसरी डोज वो सेम वैक्सीन है।
लेकिन यहाँ पर जो हेट्रोलोगस होता है ना, हेट्रोलोगस में बेसिकली अलग अलग जो वैक्सीन है ना वो लगाई जाती हैं डोजेस के अंदर में, यानी जो प्राइमरी डोज लगी होगी वो दूसरी होगी, सेकेंडरी डोज लगेगी वो दूसरी होगी। तो यहाँ पे दोनों डोजेस बेसिकली अलग अलग होंगी, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे मैंने आपको बताई दिया, 18 साल से जितने भी ऊपर वाले लोग हैं उनको ये वैक्सीन दी जाएगी जिन्होंने ऑलरेडी कोवैक्सीन या फिर कोविशील्ड ले चुके हैं, ठीक है ना। जिनको कोवैक्सीन या कोविशील्ड के दो डोजेस लग चुके हैं वही लोग यहाँ पर ये जो इंटरनेशनल वैक्सीन है इनका वर्क ये वाली वैक्सीन यहाँ पर ले पाएंगे, ठीक है। बाकी हेट्रोलोगस क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया है, और ये कैसे बाकी सारी वैक्सीन से डिफरेंट है ये आपको पता चल चुका है, क्योंकि वैक्सीन को लेकर भी सवाल बन सकता है। इस बार साल 2022 के अंदर ही UPSC ने सवाल पूछ लिया था, आपको याद होगा, ठीक है ना। वहाँ पे कंपनी का नाम भी पूछा गया था, तो ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि यहाँ पे जो भारत बायोटेक कंपनी है इसी ने यहाँ पर इस वैक्सीन को डेवलप किया है, ठीक है। आगे आते हैं ना, यहाँ पर आप देखोगे कई सारे आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं चार्जर को लेकर। जो मैंने थंबनेल लगाया है ना कि आपका मोबाइल चार्जर पूरी तरह से बदल जाएगा, वो बेसिकली इसी के बेसिस पर लगाया है। देखो हुआ क्या है, सरकार यहाँ पर ला रही है टाइप सी चार्जर को लेकर एक पॉलिसी, यानी कि जो चार्जर्स हैं वो जैसे आज के समय पर क्या होता है, बहुत सारे जो अलग अलग मोबाइल फ़ोन्स हैं, ठीक है। इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें आईफोन का अलग चार्जर आता है, है ना, जो एप्पल के प्रोडक्ट्स हैं वहाँ पे लाइटनिंग पोर्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है। बाकी कुछ और प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे एंड्रॉयड के, तो वहाँ पर टाइप सी चार्जर का इस्तेमाल हो रहा है। टाइप सी चार्जर भी अलग अलग प्रकार के आ रहे हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारी चार्जर्स की वैरायटीज़ हो चुकी हैं। तो अगर किसी के पास में दो तीन फ़ोन है तो उसको यहाँ पर दो तीन चार्जर्स लेकर चलने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पे नज़र आती है। तो उसके लिए यहाँ पर किया जा रहा है, ये जो टाइप सी चार्जर है उसको लेकर आया जा रहा है। तो टाइप सी चार्जर जल्द ही इंडिया के अंदर मैंडेटरी कर दिया जाएगा, कंपलसरी कर दिया जाएगा। इस वजह से यहाँ पर ये ढेर सारे आर्टिकल जो है पब्लिश हो रहे हैं। आज से लगभग कुछ दिन पहले या 19 या 20 नवंबर को मैंने ये पढ़ाया भी था शायद, ठीक है। तो यूएसबी टाइप सी जो चार्जर है वो जल्दी इंडिया के अंदर मैंडेटरी हो जाएगा। सभी प्रोडक्ट्स के लिए एक ही चार्जर यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिससे आप अपने सारे के सारे जो भी स्मार्टफोन्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सब यहाँ पर चार्ज कर पाओगे, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। ऐसा यहाँ पर क्यों किया गया? ऐसा इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि देखो वैसे ही ऑलरेडी इंडिया के अंदर में या दुनिया भर में जो ई वेस्ट है वो बहुत सारा जनरेट हो रहा है, यानी जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है। अब ये ई वेस्ट क्या होता है? ई वेस्ट में आपका earphone, mobile charger, computer, monitor, mouse, keyboard, mobile, laptop, microchip, TV, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। तो इन चीज़ों से यहाँ पर ई वेस्ट निकल कर आता है। तो यहाँ पे जो मोबाइल चार्जर है ये भी ख़राब हुआ, इसको हमने फेंक दिया, लेकिन ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत खतरनाक है। इसमें बहुत सारे टॉक्सिक सब्सटेंस है जो कि हमारे एनवायरनमेंट के अंदर रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस वजह से यहाँ पे क्या करना है, ई वेस्ट को कम करना है। जब ये सामान बनेगा ही नहीं तो फिर उसके बाद में आप कह सकते हो ये वेस्टेज होगा ही नहीं। नहीं तो फिर अभी के समय पर अलग अलग चार्जर्स लेने पड़ते हैं, उनका यहाँ पर यूज़ हो रहा है, और चार्जर भी आजकल सेपरेटली आ रहा है, आपको पता होगा मोबाइल फ़ोन अलग है, उसके अलावा यहाँ पर दो ढाई हज़ार रुपये खर्च करके नया चार्जर भी लेना पड़ता है, तो वो प्रॉब्लम्स यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगी। अब एक सिंपल रहेगा, टाइप सी चार्जर ही यहाँ पर लागू हो जाएगा। टाइप सी चार्जर सभी प्रोडक्ट्स को यहाँ पे चार्ज करेगा। सभी मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से बोल दिया जाएगा कि आप जैसे भी मैन्युफैक्चरिंग करोगे मोबाइल की, उसमें टाइप सी चार्जर ही सपोर्ट करना चाहिए, ठीक है। तो ये जो प्रॉपरली आप कह सकते हो ये सिस्टम है, ये मार्च 2024 तक पूरी तरह से तैयार हो जाएगा, ऐसा यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। और इस चीज़ को लेकर सरकार ने वापस से न्यूज़ में यहाँ पर एक चीज़ डाल दी है, एक स्टेटमेंट यहाँ पर देकर वापस एक न्यूज़ क्रिएट कर दी है। इससे पहले भी ये न्यूज़ में था, जैसा मैंने आपको बताया। तो अब यहाँ पर मल्टीपल चार्जर्स लेकर चलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब ये टाइप सी चार्जर क्या होता है, तो इस प्रकार से आपको ये टाइप सी चार्जर देखने को मिलेगा। टाइप सी चार्जर की अपने आप में कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, मैं आपको बताता हूँ क्यों है ये थोड़ा सा बेहतर। देखो, जो अलग अलग कंपनियाँ हैं ना, वो अपने स्मार्टफोन के लिए अलग अलग चार्जर बनाती हैं, लेकिन अब यहाँ पर केवल और केवल टाइप सी जब चार्जर रहेगा तो इसके लिए आपको कोई दूसरे सामान की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई दूसरे चार्जर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें क्या होता है, इस पोर्ट में चाहे केबल को आप उल्टा या सीधा लगाओ, मतलब कि पलट कर लगाओ, कैसे भी लगाओ, लेकिन हर तरह से काम करता है। और दोनों तरह से काम करने के साथ साथ यहाँ पर ये हमारे प्रोडक्ट्स को, यानी जो मोबाइल फ़ोन है, टैब है, जो भी चीज़ हैं, उनको बहुत तेज़ी से चार्ज भी करता है, ठीक है। और इनसे आप डेटा भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। ऐसा होता है ना कि यही वाले जो चार्जर की केबल है, इससे डेटा भी ट्रांसफ़र किया जाता है। और यहाँ पर आप देखोगे स्ट्रॉन्ग वोल्टेज की वजह से एक ही चार्जर से जो कई सारे डिवाइसेस हैं वो भी चार्ज किए जा सकते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं टाइप सी के, टाइप सी को लेकर। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके पास में अगर मोबाइल फ़ोन है, दो तीन मोबाइल फ़ोन है और सबके अंदर टाइप सी लग रहा है, तो आपको एक ही चार्जर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। आप एक ही चार्जर का यूज़ करोगे तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये इसका कहीं ना कहीं एक बेनिफिट मिलने वाला है। ढेर सारे चार्जर्स को कैरी करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे चार्जर जो है वो जल्द ही बदले जाएंगे। कैसे होने वाला है सब कुछ, ये आपने अभी थोड़ी देर पहले ही सीख लिया है। आगे आते हैं, यहाँ पर आता है अगला आर्टिकल, इंपॉर्टेंट है। तो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने सरकार की फटकार लगाई है किस चीज़ के ऊपर, कि सरकार ने अभी तक टूरिज्म काउंसिल को क्रिएट नहीं किया है, एक टूरिज्म काउंसिल नहीं बना पाई है, ठीक है ना। तो वो टूरिज्म काउंसिल बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इंडिया जो है ना टूरिज्म के मामले में काफ़ी ज़्यादा आगे है, इसको और ज़्यादा हमें सपोर्ट करना होगा। तो यहाँ पे जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है ऑन ट्रांसपोर्ट, टूरिज्म, कल्चर, इन्होंने यहाँ पर सजेशन दिया था कि देखो हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए प्रॉपरली एक काउंसिल होगा। जैसे जीएसटी को लेकर एक काउंसिल है ना, जीएसटी काउंसिल आर्टिकल 279 ए के अंदर में पता होगा, जहाँ पे बैठकर डिस्कशन किया जाता है कि जीएसटी किस चीज़ के ऊपर लगानी है, किस चीज़ के ऊपर नहीं लगानी है, सब कुछ डिस्कशन चलता है, पूरा काउंसिल बैठता है। उसी प्रकार का सिमिलर काउंसिल यहाँ पर होना चाहिए टूरिज्म का। तो ये चीज़ यहाँ पे पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ऑलरेडी बोल दिया था, लेकिन हुआ क्या, अभी तक यहाँ पर ये काउंसिल नहीं बनाया गया है सरकार के थ्रू। तो उसको लेकर ये पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो है सरकार से जवाब मांगती है कि ऐसा क्यों, ठीक है ना, क्यों यहाँ पे आप ये जो काउंसिल है नहीं बना रहे हो, क्योंकि हम लोग अपना टारगेट लेकर चल रहे हैं कि आने वाले पाँच सालों के अंदर हम अपने टूरिज्म सेक्टर को एक बहुत बड़ा सेक्टर के अंदर डेवलप कर देंगे, यहाँ से ढेर सारा रेवेन्यू जनरेशन होगा, हमारी कंट्री को ढेर सारा पैसा मिलने वाला है। तो उस चीज़ को हम लोग यहाँ पर सेट करके चल रहे हैं। लेकिन जब कोई काउंसिल नहीं होगी, बैठकर इसके ऊपर कोई बातचीत नहीं होगी, तो फिर बात यहाँ पर आगे बनेगी नहीं। मतलब एक ऐसा विजन रहेगा जो बिना किसी एक्शन के हो, यानी एक ऐसा टारगेट है, बस खाली हमने टारगेट रख रखा है, उसके प्रति हम कुछ कर नहीं रहे हैं बस। तो वो चीज़ यहाँ पर मैंशन की गई है। देन उसके बाद यहाँ पर बोला गया कि जो टूरिज्म मिनिस्ट्री है, इनसे यहाँ पर ये भी बोला गया था कि जो पूरा का पूरा टूरिज्म सेक्टर है ना, इसको कंकरेंट लिस्ट के अंदर ऐड किया जाए। इसको लेकर भी यहाँ पर इस कमेटी ने एक रिकमेंडेशन दिया है कि अगर हम लोग कंकरेंट लिस्ट के अंदर इस टूरिज्म सेक्टर को डाल देते हैं तो इससे यहाँ पर क्या होगा कि टूरिज्म को लेकर जो हमारी स्टेट और साथ ही साथ में सेंटर है, दोनों के दोनों लॉज जो है वो बना पाएंगे। आपको पता होगा हमारे पास में तीन इस प्रकार की लिस्ट हैं, एक यूनियन लिस्ट है, एक स्टेट लिस्ट है और एक है कंकरेंट लिस्ट। अब यूनियन लिस्ट के अंदर जो जो टॉपिक्स आते हैं उसको लेकर हमारी केंद्र सरकार कानून बनाती है। स्टेट लिस्ट के अंदर जो जो सब्जेक्ट्स डाले गए हैं वहाँ पे हमारी राज्य सरकार कानून बनाती है। कंकरेंट लिस्ट के अंदर जो जो चीज़ें हैं वहाँ पे हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर कानून बनाती हैं। तो बोला गया टूरिज्म को यहाँ पे कंकरेंट लिस्ट के अंदर इंक्लूड करना चाहिए। इससे डेफिनेटली हम लोग टूरिज्म में स्टेट गवर्नमेंट और साथ ही साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों मिलकर बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर सकती हैं। ठीक है, बाकी यहाँ पर कुछ और प्रोजेक्ट्स है जहाँ पर जो पैसा है का, मतलब जितना दिया गया था उससे कम खर्चा गया डेवलपमेंट के ऊपर में, टूरिज्म के ऊपर में, तो उसके लिए कमेटी ने बोला है वो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है ना। बाकी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स जो कि बहुत डिले चल रहे हैं, है ना। काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे आप देखोगे अलग अलग जगहें जहाँ पे डेवलपमेंट करना था, जैसे हजरत बाल आप देखोगे जम्मू एंड कश्मीर के अंदर यहाँ पे डेवलपमेंट होना है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होना है पुरी के अंदर में, श्री जगन्नाथ धाम, फिर उसके बाद में रामचंडी, देन उसके बाद में यहाँ पर प्राची रिवर फ्रंट बनाना है। तो अलग अलग डेवलपमेंट को लेकर काफ़ी सारा पैसा दिया तो गया है, लेकिन यहाँ पर यह बोला गया कि यहाँ पे जो काम चल रहा है वो बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है और अगर यहाँ पे ये जो प्रोजेक्ट्स हैं इसमें अगर ज़्यादा समय लगेगा तो ज़्यादा समय लगने से ज़्यादा पैसा भी लगेगा और इसके अंदर डिले पे डिले होता रहेगा। तो बेसिकली इस काम को भी जल्दी ख़त्म करना होगा। तो वो चीज़ भी यहाँ पर एक तरीके से जो प्रोग्रेस रेट है जो बहुत धीरे चल रहा है उस प्रोग्रेस रेट को बढ़ाना होगा, इस प्रकार की बात भी यहाँ पे पार्लियामेंट्री कमेटी ने बोली है। ठीक है, तो ओवरऑल टूरिज्म सेक्टर को एक तरीके से पुश करने के बारे में चर्चा की जा रही है इस आर्टिकल के अंदर, जैसा आपने इसको डिस्कस किया। अब हम थोड़ा बात करेंगे इस आर्टिकल से हटकर, क्योंकि आर्टिकल में तो इतने इन्फॉर्मेशन है, इसमें एग्जामिनेशन में कोई क्वेश्चन डायरेक्टली बन नहीं सकता है, लेकिन ये आर्टिकल आपके मेंस के लिए बहुत हेल्पफुल है क्योंकि टूरिज्म अभी रिसेंटली काफ़ी न्यूज़ में था। तो इस आर्टिकल को मैं ऐसे कवर करूंगा जो आपको मेंस और साथ ही साथ में प्रीलिम्स के लिए दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट प्रोवाइड करवाएगा। स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलना, आपको सब कुछ प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, एस्से के अंदर भी, एथिक्स के अंदर भी, हर जगह पर यह हेल्प कर सकता है। तो इंडिया का जो टूरिज्म है ना, आप देखोगे कहाँ पर, मैं आपको समझाता हूँ। साल 2019 की एक रिपोर्ट आती है, World Travel and Tourism Council report. इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया 10वें नंबर पर आता है अपने टूरिज्म सेक्टर को लेकर, जो कि दुनिया भर में, दुनिया भर की जो जीडीपी जनरेट हो रही है ना टूरिज्म की वजह से, उसमें कंट्रीब्यूशन देता हो। मतलब क्या है, दुनिया भर की जो इकोनॉमी है, दुनिया भर का जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, उसमें यहाँ पर भारत का जो टूरिज्म सेक्टर है वो दसवें नंबर पर आता है। ठीक है, टेंथ पोजीशन पर आते हैं, जो कि दुनिया भर में काफ़ी सारा हम रेवेन्यू जनरेट कर कर दे रहे हैं, खासकर अपने टूरिज्म से। अगर हम दुनिया भर की कंट्रीज़ को कंपेयर करें तो, यानी काफ़ी सारे लोग जो है इंडिया भी आते हैं घूमने के लिए एज अ टूरिस्ट, वो चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये आपने देखा इंडिया की पोजीशन दुनिया भर में एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल पर है। फिर साल 2019 में आप देखोगे तो हमारी जो इकोनॉमी है, हमारी उस इकोनॉमी में जो टूरिज़्म का कंट्रीब्यूशन है वो लगभग 6.8 परसेंट का है। जितनी भी हमारी अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था थी उसका 6.8 परसेंट का कंट्रीब्यूशन केवल और केवल टूरिज़्म से निकल कर आया है। लगभग तेरह हज़ार सॉरी तेरह लाख अड़सठ हज़ार सौ करोड़ रुपए हम लोगों ने केवल और केवल टूरिज्म से ही जनरेट करे थे साल 2019 में। तो आप इमेजिन कर सकते हो ये सारा का सारा पैसा हमारी इकोनॉमी में ऐड हुआ था टूरिज्म की वजह से। और उससे भी इंपॉर्टेंट बात है, इतना सारा पैसा ऐड हो रहा है वो बात अलग है। उसके अलावा साल 2020 में टूरिज्म सेक्टर जो इंडिया के अंदर में लगभग 39 मिलियन लोगों को इसने जॉब्स दी थी। 39 मिलियन लोग यहाँ पर एक तरीके से इस पर्टिकुलर सेक्टर में आ, काम कर रहे हैं, उनको रोज़गार मिला हुआ है। तो हमारा जितना भी एम्प्लॉयमेंट है, जितना भी आपको रोज़गार देखने को मिलेगा कंट्री में, उसका 8 परसेंट जो रोज़गार है वो इस पर्टिकुलर सेक्टर में है, जो कि साल दो हज़ार उनतीस तक और ज़्यादा बड़ा होने वाला है। ठीक है, साल दो हज़ार उनतीस तक बोला जा रहा है कि हम इस जॉब के नंबर को और बढ़ाने वाले हैं, 39 मिलियन जॉब से बढ़ा कर ये 53 मिलियन जॉब्स के आसपास होने वाली हैं। तो ये जब कुछ हमने टारगेट सेट कर रखा है, इतने बड़े लेवल पर हम काम कर रहे हैं, तो इसको और ज़्यादा पुश करने की ज़रूरत है, वो चीज़ आपको इस करंट इशू में भी देखने को मिल जाती है। बाकी अब इस टूरिज्म सेक्टर के इंपॉर्टेंस के बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले देखो ये क्या करता है, हमारे सर्विस सेक्टर के लिए सबसे ज़्यादा हेल्पफुल है, यानी कि ये डायरेक्टली हमें पुश दे रहा है सर्विस सेक्टर को, क्योंकि काफ़ी सारे लोग यहाँ पर क्या काम कर रहे हैं, एयरलाइंस के अंदर काम कर रहे हैं, होटल में काम कर रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, देखो एयरलाइन की ज़रूरत है, होटल की ज़रूरत है, ट्रांसपोर्टेशन की ज़रूरत है, ये चीज़ें अच्छी होंगी तभी यहाँ पर टूरिज्म सेक्टर ग्रो करेगा, है ना, क्योंकि इन्हीं के माध्यम से तो लोग ट्रैवल करेंगे, होटल में ही तो रुकेंगे, एयरलाइन से ही तो आएंगे, तो वो यहाँ पर कहीं ना कहीं टूरिज्म सेक्टर को पुश करती हुई नजर आएंगी। तो यहाँ पर ये बोला गया कि जो हमारा पूरा का पूरा सर्विस सेक्टर है ना, इसको एक बहुत बड़ा पुश मिलता है इस टूरिज्म सेक्टर की वजह से, तो ये पहला इंपॉर्टेंस है। दूसरा फॉरेन एक्सचेंज, यानी जब बाहर के विदेश के लोग आएंगे हमारे देश के अंदर में घूमने के लिए, अलग अलग जगह पर घूमेंगे तो वहाँ पर पैसा खर्चेंगे, तो ऑब्वियस ही बात है जो फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स हैं वो हमारी बढ़ने लगेंगी, ढेर सारा जो पैसा है बाहर का वो हम लोग जनरेट कर रहे होंगे अपने पास में। देन उसके बाद में जो हमारे नेशनल हेरिटेजेस हैं उसको यहाँ पर हम प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएंगे, क्योंकि जो टूरिज़्म है वो टूरिज़्म यहाँ पर आप कह सकते हो हमें मदद देता है किस चीज़ के बारे में कि जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट हेरिटेजेस हैं, जो भी विरासतें हैं, है ना, इन सबको यहाँ पे हम लोग प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएं। तो उस चीज़ के बारे में भी हमें बताता है कि बिल्कुल हमें इन सारे के सारे टूरिज़्म जो सेक्टर्स हैं, जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं, उनको यहाँ पे प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है। बाकी फिर उसके बाद में इसका एक इंपॉर्टेंस है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को लेकर। आज के समय में आप देखोगे ना, जो ट्रैवलर्स हैं जो लोग आ रहे हैं घूमने के लिए, अगर उनको कोई भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, होटल प्रॉपरली नहीं मिलते या फिर कोई भी और प्रॉब्लम होती है इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, तो कहीं ना कहीं इससे हमारा टूरिज्म सेक्टर आने वाले समय में बुरी तरह से हिट होता हुआ नजर आएगा। तो हमें इंश्योर करना होगा कि जो ट्रैवलर्स हैं उनको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, जो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर हो प्रॉपरली यहाँ पर वेल मैनेज्ड हो और प्रॉपरली यहाँ पर उन सबको सपोर्ट मिले, जिससे कि वो लोग जाएँ वहाँ पर और लोगों को बताएँ और लोग भी इंडिया के अंदर आए घूमने के लिए और वो लोग भी यहाँ पर पैसा खर्चें, जिससे हमारी जो इकोनॉमी जनरेशन है वो और ज़्यादा बढ़ता हुआ नज़र आए। ठीक है, बात क्लियर हो गई। उसके बाद में कहीं ना कहीं अगर ये सारी चीज़ें होती हैं ना तो इससे और पहचान बढ़ती हैं, विदेशों में भी और ज़्यादा पहचान बढ़ेंगी जब लोग एक दूसरे को बचाएं बताएंगे इसके बारे में, तो जो पहचान है वो और ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आती है और इमेज जो है वो बिल्ड होती हुई नज़र आती है पूरे वर्ल्ड में। तो ये बात यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। ये है हमारे टूरिज़्म का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस। बट हुआ क्या है, इंडिया के अंदर टूरिज़्म सेक्टर पिछले कुछ समय में ढेर सारे चैलेंजेस को फेस कर रहा है। अब वो प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं, सबसे पहला है इंफ्रास्ट्रक्चर की ही सबसे बड़ी कमी है हमारे यहाँ पर। इंडिया के अंदर में आप देखोगे प्रॉपरली रोड्स नहीं है, प्रॉपरली वाटर की फैसिलिटीज़ हो गए, होटल्स, टेलीकम्युनिकेशंस, ये फैसिलिटीज़ प्रॉपरली अवेलेबल नहीं देखने को मिलेंगे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर की काफ़ी बड़ी कमी की वजह से यहाँ पर हमारा टूरिज़्म सेक्टर कुछ प्रॉब्लम्स को फेस करता है। दूसरा यहाँ पर जो चैलेंज है वो है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी। ये इसके ऊपर आपको पता होगा रिसेंटली मैंने एक Editorial भी डिस्कस किया था जहाँ पे मैंने राइटर के इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ बताए थे कि काफ़ी सारे जो टूरिस्ट हैं जब वो इंडिया में आते हैं तो उनके साथ में काफ़ी बार बहुत सारे क्राइम हो जाते हैं, काफ़ी बार अपराध हो जाते हैं, है ना। इनफैक्ट यहाँ पर क्या है, उनकी आ, सामान की चोरी कर लेना या कई बार हमने मर्डर के केसेस देखे हैं, रेप के केसेस देखे हैं, तो ये प्रॉब्लम्स तो यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो जो भी यहाँ पर फॉरेन टूरिस्ट हैं उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी नहीं है तो उससे यहाँ पर इंडिया की इमेज इंटरनेशनल लेवल पर ख़राब होती हुई नज़र आती है। ठीक है, तो हमेशा क्या करना है, जो भी फॉरेन टूरिस्ट उनको वेलकम करना है बिल्कुल सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ में। लेकिन इंडिया के अंदर में यही एक आज के समय पर एक सबसे बड़ा चैलेंज देखने को मिल रहा है। तीसरा चैलेंज क्या है, lack of skilled man power. जो लोग काम कर रहे हैं बेसिकली उनके पास में इतनी स्किल्स नहीं है इस पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। देन जो बेसिक एम्यूनिटीज़ हैं, जो बेसिक चीज़ हैं जैसे ड्रिंकिंग वाटर हो गया, वेल मेंटेन टॉयलेट्स हो गए, है ना, तो ये चीज़ें यहाँ पर इनकी काफ़ी बड़ी कमी देखने को मिल जाती है, जिसके चक्कर में भी अगेन टूरिज्म सेक्टर हिट करता है। देन बात आती है सीजनैलिटी की। अब टूरिज्म में भी आप देखोगे बेसिकली इंडिया के अंदर में एक पूरा सीज़न चलता है, लगभग छः महीने का सीज़न होता है अक्टूबर से मार्च तक। अक्टूबर से मार्च में आप देखोगे बहुत सारे लोग विजिट करते हैं। इवन यहाँ पर नवंबर और दिसंबर में बहुत बड़ा हैवी रश रहता है, तो सीज़न वाइज यहाँ पर जो ये टूरिज्म है वो चलता है, ऐसा यहाँ पर आप कह सकते हो। तो आई होप आपको यहाँ पर क्लियर हो चुका है। ये मैंने अलग से बताया टूरिज्म का स्टेटस क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है और क्या-क्या चैलेंजेस को फेस कर रहा है। ठीक है, तो ये बात यहाँ पर अपने ध्यान में रखना, आपको मेंस में डायरेक्टली हेल्प करेगा, आंसर राइटिंग में डायरेक्टली हेल्प करेगा। नेक्स्ट आर्टिकल पर आता है।
ना अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना यार वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट होता है फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे आप मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट कर पाओगे। और जो भी आपसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, क्योंकि अभी देखो नेपाल काफ़ी न्यूज़ में है अपने नए प्राइम मिनिस्टर की वजह से, तो इस वजह से नेपाल को अच्छे से मैप में देखकर उसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। साथ ही साथ में जो प्रीलिम्स का सवाल पूछा गया उसका आंसर भी देना है। इससे पता चलता रहता है कि कौन कौन रेगुलर बेसिस पर कमेंट्स के अंदर एक्टिवेट रहता है, कौन कौन रेगुलर बेसिस पर वीडियोस को देख रहा है। ठीक है, अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, इसको हम लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से और साथ ही साथ में इकोनॉमी से भी लिंक करेंगे। तो हुआ क्या है, जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसको लगभग दो बिलियन डॉलर का इंसेंटिव दिया जाएगा, इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। तो इंडिया यहाँ पर प्लानिंग कर रहा है कि दो बिलियन डॉलर का हम लोग इंसेंटिव प्रोग्राम चलाएं ग्रीन हाइड्रोजन इंडस्ट्रीज़ के लिए। इनको ये सारा का सारा जो पैसा है एज अ इंसेंटिव प्रोवाइड करवाया जाएगा, और जो कि यहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर काम कर रही होंगी उन इंडस्ट्रीज़ के लिए बेसिकली यहाँ पर काम किया जाएगा। इससे क्या होगा, हम लोग ढेर सारा ग्रीन हाइड्रोजन अपने कंट्री के अंदर बना पाएंगे। ठीक है, तो इससे ढेर सारा ग्रीन हाइड्रोजन हमारे कंट्री में बनेगा। आने वाले पाँच साल के अंदर हमने ये टारगेट सेट कर रखा है। तो इससे काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी। सबसे पहली चीज़ क्या है कि आज के समय में जो हम विदेशों के ऊपर डिपेंडेंट हैं, फॉसिल फ्यूल्स के ऊपर में, जैसे कच्चे तेल के ऊपर डिपेंडेंट हैं, है ना, काफ़ी सारा पैसा हम खर्च करते हैं कच्चे तेलों को लेकर, तो बेसिकली वो चीज़ें कहीं ना कहीं कम होती हुई नजर आएंगी, क्योंकि हम ग्रीन हाइड्रोजन जो है वो डेवलप कर रहे होंगे, ग्रीन हाइड्रोजन बना रहे होंगे। क्योंकि ग्रीन हाइड्रोजन भी बेसिकली वैसे ही काम करेगी जैसा हमारा क्रूड ऑयल, कच्चा तेल वगैरह काम कर रहा है, यानी कि हमें एनर्जी प्रोवाइड करवाने का ये काम करेगी। तो बेसिकली आज के समय में दिक्कत यह है कि ग्रीन हाइड्रोजन काफ़ी महंगी है। जो करंट कॉस्ट है वो बेसिकली तीन सौ से तीन सौ रुपये से लेकर चार सौ रुपये पर के जी के हिसाब से यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इसको अगर कम करना है तो हमें ग्रीन हाइड्रोजन की प्रोडक्शन कॉस्ट को यहाँ पर बेसिकली ग्रीन हाइड्रोजन का जो प्रोडक्शन है वो बेसिकली बढ़ाना होगा। तो यहाँ पे तीन सौ रुपये चार सौ रुपये पर केजी के हिसाब से अगर यहाँ पर लग रही कॉस्ट, तो उसको हमें यहाँ पर कम करना होगा और इसके लिए हम लोग अपने ग्रीन हाइड्रोजन सेक्टर को और ज़्यादा प्रमोट करने का काम कर रहे हैं। तो इसके लिए आने वाले समय में लगभग दो बिलियन डॉलर का जो इंसेंटिव है वो यहाँ पर हमारी सरकार जो है यहाँ पे प्रोवाइड करवा सकती है इन इंडस्ट्रीज़ को, ताकि इन इंडस्ट्रीज़ बेहतरीन तरीके से काम कर सकें और ग्रीन हाइड्रोजन में इंडिया को यहाँ पर और ज़्यादा ऊपर उठा सकें। बात क्लियर हो गई। अब देखो यहाँ पे बात की जा रही है ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में। ग्रीन हाइड्रोजन होती क्या है, ये तो आपने पूरा आर्टिकल पढ़ लिया। इस आर्टिकल में अगर आप यहाँ पे केवल और केवल ये हेडलाइन पढ़कर भी चले जाते हैं ना तो भी काम हो जाता कि हाँ चलो ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर कुछ काम किया जा रहा है, इंसेंटिव वगैरह प्रोवाइड करवाई जा रही है इन इंडस्ट्रीज़ को, बात खत्म हो गई यहाँ पर। लेकिन करना क्या होगा, इस करंट इशू को बैकग्राउंड पोर्शन से लिंक करना होगा, स्टैटिक पार्ट से लिंक करना होगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको पता होनी चाहिए कि ग्रीन हाइड्रोजन क्या है, कैसे वर्क करता है, हाइड्रोजन के मामले में भारत आज के समय पर कहाँ पर स्टैंड करता है। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, मेंस में भी हेल्प करेगा, प्रीलिम्स में भी हेल्प करेगा। चलो अब थोड़ा सा बैकग्राउंड यानी स्टैटिक डेटा को कवर करेंगे।
सबसे पहले हम समझेंगे हाइड्रोजन के बारे में। हाइड्रोजन क्या होता है? देखो, हाइड्रोजन यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एलिमेंट है हमारी पृथ्वी के ऊपर में, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यह है कि ये क्लीनर फ्यूल ऑप्शन है, यानी कि बिल्कुल साफ़ है। साफ़ का मतलब है कि इससे कोई पोल्यूशन जनरेट नहीं होता है, कोई भी यहाँ पर ये प्रदूषण नहीं करेगा, ये एक सबसे बेहतरीन चीज़ है। देन उसके बाद में हाइड्रोजन के जब हम लोग प्रकार की बात करते हैं तो कई सारे प्रकार के हाइड्रोजन हैं। जैसे एक तो ग्रीन हाइड्रोजन जो कि आपने आर्टिकल में ही पढ़ लिया है। इसके अलावा कई सारे हाइड्रोजन जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा brown hydrogen, grey hydrogen, blue hydrogen, ये अलग अलग प्रकार के हाइड्रोजन्स हैं। अब इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है आओ इसको समझते हैं और साथ ही साथ में मैं आपको बताता हूँ कि ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है। देखो, अगर आपको हाइड्रोजन चाहिए तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पानी को लगभग ये जो हमारा वाटर है ना, इस वाटर को स्प्लिट करना होगा। इस पानी में से O2 यानी ऑक्सीजन अलग करना होगा, क्योंकि देखो पानी जो हमारा है वो कैसे बना हुआ है, H2O से बना हुआ है, है ना, हाइड्रोजन ऑक्सीजन देखने को मिलेगा। तो इस पानी को अलग करना होगा, यहाँ से ऑक्सीजन अलग करनी होगी, हाइड्रोजन अलग करना होगा। तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को अलग करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पानी के अंदर इलेक्ट्रोलिसिस करना पड़ता है, ठीक है। और उस इलेक्ट्रोलिसिस के लिए हमें एक इलेक्ट्रोलाइजर चाहिए होता है, जैसा आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसी पर्टिकुलर मशीन के अंदर में हम क्या कर पाएंगे, हाइड्रोजन को जो है वो अलग कर पाएंगे पानी से, ठीक है। तो आप कहोगे जो ये यहाँ पर इलेक्ट्रोलिसिस हम लोग करेंगे कैसे करेंगे, तो यहाँ पर हमें पावर चाहिए होगी, यानी कि बिजली चाहिए होगी, ठीक है ना। उस बिजली के माध्यम से हम कर पाएंगे। लेकिन अगर जो पावर है वो यहाँ पे अगर मान लो, क्योंकि जो बिजली आज के समय पर बनती है वो कैसे बनती है, कोयले को जलाकर। अगर कोयले को जलाकर बिजली बनाई जा रही है तो आप कहोगे ये ग्रीन हाइड्रोजन कहाँ से हो गया, क्योंकि आपने भली हाइड्रोजन बना लिया हो बिल्कुल सही तरीके से, या हाइड्रोजन बेसिकली कहीं ना कहीं कोई पोल्यूशन क्रिएट नहीं करेगा, हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आगे कहीं पर भी। लेकिन ये बताओ कि हाइड्रोजन को बनाने के लिए तो आपने कई सारा कोयला जलाया है ना, बिजली का उत्पादन किया, तो उसके बाद ही तो हाइड्रोजन बना है। तो एक तरफ भले ही आपने हाइड्रोजन बना लिया हो, लेकिन इसके पीछे तो पोल्यूशन हो रहा है ना, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर नज़र आती है। तो ये नॉर्मल हाइड्रोजन होता है। लेकिन ग्रीन हाइड्रोजन के अंदर में क्या होता है, ग्रीन हाइड्रोजन में जो हम बिजली का इस्तेमाल करते हैं ना, जो इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल करते हैं, वो एक रिन्यूएबल एनर्जी होती है। रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब है कि एक ऐसी एनर्जी जहाँ से कोई भी पोल्यूशन ना हो रहा हो। फॉर एग्जाम्पल जो सन की एनर्जी है, सोलर एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हैं, विंड एनर्जी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यहाँ पे कोई कोयला वगैरह नहीं जलाया जा रहा। तो यहाँ से जो एनर्जी इस्तेमाल की जा रही है उसी एनर्जी के हम लोग यूज़ करके क्या करेंगे, इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे और उससे यहाँ पर वाटर को स्प्लिट कर देंगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। जब वाटर स्प्लिट हो जाएगा तो हाइड्रोजन हमें मिल गया, देन उस हाइड्रोजन का हम इस्तेमाल कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ना यहाँ पे पोल्यूशन हुआ, ना यहाँ पे पोल्यूशन हुआ, कहीं पर भी पोल्यूशन नहीं हुआ, इस वजह से इसको हम लोग ग्रीन हाइड्रोजन बोलते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गई। लेकिन यहाँ पे जब बात आती है ब्राउन हाइड्रोजन की, तो ब्राउन हाइड्रोजन क्या होता है, जहाँ पर कोयले को जलाकर बिजली का उत्पादन कर रहा हूँ, यानी कि एक तरफ से पोल्यूशन भी ज़्यादा हो रहा हो, ठीक है।
तो वो बेसिकली ब्राउन हाइड्रोजन होता है, जहाँ पे हम लोग एमिशन करते हैं, यानी पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है। फिर एक आता है ग्रे हाइड्रोजन। ग्रे हाइड्रोजन भी नेचुरल गैस से बनाया जाता है, यहाँ पर भी जो एमिशन है वो होता है, यानी कि पोल्यूशन होगा। देन ब्लू हाइड्रोजन में बात करें तो ब्लू हाइड्रोजन में भी हम लोग इसको नेचुरल गैस से प्रोड्यूस करते हैं, यहाँ पर भी पोल्यूशन होता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि उस पोल्यूशन को हम पकड़ लेते हैं, उसको कैप्चर कर लेते हैं, उस कार्बन को हम स्टोर कर लेते हैं, ठीक है ना, उसको यहाँ पे एनवायरनमेंट में रिलीज़ नहीं होने देते। तो यहाँ पे ब्लू हाइड्रोजन भी एक अच्छा ऑप्शन कहलाया जाता है। बट ग्रीन हाइड्रोजन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ये मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर, और यहाँ पे हम रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करेंगे, सोलर या विंड एनर्जी का, जिससे यहाँ पर पोल्यूशन कम से कम होगा। और ये जो इलेक्ट्रिसिटी है ये क्या करेगी, पानी को स्प्लिट कर देगी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, और फिर उस हाइड्रोजन का हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर लेंगे। जब यहाँ पे पानी को स्प्लिट किया जा रहा होगा तो इसमें से हमें क्या क्या मिलेगा, पानी मिलेगा, वाटर वेपर मिलेगा, ठीक है, हाइड्रोजन अलग करके हम लोग को मिल जाएगा, फिर हम लोग उस हाइड्रोजन को इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो हाइड्रोजन ना बेसिकली एक एनर्जी करियर है, कोई एनर्जी का सोर्स नहीं है, लेकिन एनर्जी करियर की तरह काम करता है, यानी कि इसके अंदर ढेर सारी जो है ना अमाउंट ऑफ एनर्जी देखने को मिलती है। हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं बिजली बनाने के लिए, पावर जनरेट करने के लिए, चीज़ों को गर्म करने के लिए, यानी एज अ हीट की तरह यहाँ पर भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। तो हाइड्रोजन आज के समय पर ज़्यादातर यूज़ होता है पेट्रोलियम रिफाइनिंग के अंदर में, फर्टिलाइज़र प्रोडक्शन के अंदर में, कई सारी जगह पर हाइड्रोजन का इस्तेमाल होता हुआ नज़र आता है, ठीक है। तो हम लोग भी यहाँ पे कई सारी चीज़ें चला रहे हैं, गाड़ी मोटरें भी चलाने की कोशिश कर रहे हैं हाइड्रोजन के माध्यम से ही। इससे क्या होगा, जो पोल्यूशन है वो ज़ीरो से ज़ीरो होगा, बहुत ज़्यादा कम होगा, और ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। बाकी अब हम बात करते हैं दुनिया भर में हाइड्रोजन, खासकर जो ग्रीन हाइड्रोजन है, इसका स्टेटस कहाँ पर स्टैंड करता है। देखो दुनिया भर में ग्रीन हाइड्रोजन बहुत कम ही प्रोड्यूस किया जा रहा है, लगभग एक परसेंट से भी कम यहाँ पर जो हाइड्रोजन है ना वो जो प्रोड्यूस हो रहा है वो ग्रीन हाइड्रोजन है, मतलब एक परसेंट से भी कम यहाँ पर ग्रीन हाइड्रोजन का प्रोडक्शन हो रहा है। तो अपने आप में इसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन हमारा टारगेट है कि हम 2050 तक इसके प्रोडक्शन को बहुत ज़्यादा बढ़ा दें। बात करते हैं कि इंडिया के सिनेरियो के बारे में, यानी इंडिया में ग्रीन हाइड्रोजन को लेकर क्या हाल है, इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली बात देखो, भारत ना हर साल लगभग छः मिलियन टन के आसपास जो हाइड्रोजन है वो कंज्यूम करता है। हर साल हम इतना सारा हाइड्रोजन जो है वो कंज्यूम करते हैं। किस चीज़ के लिए? अमोनिया बनाने के लिए, मीथेनॉल बनाने के लिए इंडस्ट्रीज़ के अंदर में, है ना, फर्टिलाइज़र रिफाइनरीज के अंदर भी यहाँ पर इन हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है। बाकी आप देखोगे हमारा टारगेट ये है कि हम इसको बढ़ा दें, जैसे आज के समय पर छः मिलियन टन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो 2050 तक इसको हम लोग 28 मिलियन टन तक पहुँचा दें, ठीक है ना। तो ये हमारा एक टारगेट है। जो ग्रीन हाइड्रोजन की कॉस्ट है इसको भी हमें थोड़ा सा कम करना है, क्योंकि इसमें कॉस्ट जो है, जो पैसा लग रहा है वो काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। तो हमारा टारगेट है कि हम इसकी प्राइस को लगातार डिक्रीज़ करते हुए चलें, 2050 तक इसको कम से कम कर दें, ठीक है। फिर हमारा टारगेट ये भी है कि हम इतना सारा जब ग्रीन हाइड्रोजन आने वाले समय पर बना रहे होंगे तो उसको एक्सपोर्ट भी करें, और इंडिया जो है एक नेट एक्सपोर्टर बनकर आए 2030 तक। और हम लोग क्या करेंगे, बहुत सस्ते दाम में इस रिन्यूएबल एनर्जी को बना रहे होंगे तो हम इसको बेसिकली एक्सपोर्ट भी करेंगे। तो यहाँ पे डेफिनेटली इंडिया जो है ना कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर मामले में एक हब बनकर निकल कर आएगा।
बाकी ये जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसके कई सारे बेनिफिट्स हैं। बेनिफिट्स की अगर हम लोग बात करें, मैं आपको बता ही चुका हूँ। सबसे पहली चीज़, ये क्लाइमेट चेंज को मात देने का काम करेगा, है ना, हमारे एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएगा। और ऑलरेडी आपने पता होगा भारत ने कई सारे एग्रीमेंट साइन कर रखे हैं, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जैसे कई सारे एग्रीमेंट हैं जहाँ पे हमारा टारगेट है कि हम 2030 तक, 2070 तक जो पोल्यूशन उसको कम से कम करेंगे, तो उसमें ग्रीन हाइड्रोजन हमारी मदद करेगा। बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद में ग्रीन हाइड्रोजन में एक अच्छी बात यह भी है कि इसमें होगा क्या, जब हम इस पर्टिकुलर मामले में आगे ग्रो कर चुके होंगे तो इससे जो फॉसिल फ्यूल्स है, जो आज के समय पर कोयला है या बाकी सारी चीज़ें हैं, इसके ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है ना वो हमारी कम हो जाएगी और हम यहाँ पर एक तरीके से ग्रो कर पाएंगे और काफ़ी सारी जो जॉब्स हैं, नौकरियाँ हैं, वो भी यहाँ पर जनरेट कर पाएंगे। ठीक है, तो इसका पोटेंशियल कितना ज़्यादा है वो हम लोगों ने यहाँ पर समझ लिया है। आई होप आपको ये सारी बात क्लियर हो चुकी होंगी। एक अच्छी बात ये भी देखने को मिलती है भारत की लोकेशन, क्योंकि इंडिया की जो लोकेशन है ना वो बेसिकली आपको ज़्यादातर ट्रॉपिकल वाले रीजन में देखने को मिलती है, यानी ट्रॉपिकल और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में, है ना। इस पर्टिकुलर रीजन में क्या होता है, सबसे ज़्यादा धूप पड़ती है, गर्म रहता है ये रीजन, तो यहाँ पे सनलाइट वगैरह काफ़ी अच्छी पड़ती है। तो हम सनलाइट के माध्यम से क्या कर सकते हैं, काफ़ी सारा ग्रीन हाइड्रोजन प्रोड्यूस भी कर सकते हैं। तो भारत को यहाँ पर एक एडवांटेज भी मिल जाता है ग्रीन हाइड्रोजन के मामले में। ठीक है, क्लियर हो गई ना बात। तो ये था आर्टिकल और उसका बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन, स्टैटिक डेटा। देखो जो भी यहाँ पर मैं आपको आर्टिकल पढ़ा रहा हूँ उसका बैकग्राउंड यानी स्टैटिक डेटा प्रोवाइड करवा रहा हूँ, उसमें आर्टिकल से कहीं गुना ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मैं तो कह रहा हूँ आर्टिकल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट जहाँ से क्वेश्चन बनेगा वो उसी स्टैटिक डेटा से बनेगा। वो सारा डेटा कहाँ पर मिलता है आपको, PDF में ही मिलता है। PDF को जब आप डाउनलोड करोगे ना, तो PDF को डाउनलोड करते हुए एक ऐप को और डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है एडोब एक्रोबेट। तो वो जो ऐप है प्ले स्टोर में मिल जाएगा। तो उस ऐप में जब आप इन पीडीएफ्स को ओपन करोगे तो आपको इस प्रकार के येलो कलर के छोटे छोटे सिंबल्स नजर आएंगे और इन्हीं सिंबल्स में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको स्टोर देखने को मिलेगी। बाकी मैं PDF के अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि कैसे कैसे आपको यहाँ पर ये सारी की सारी जो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, स्टैटिक डेटा है, वो मिल जाता है। ठीक है, चलो आगे आते हैं। अब चलते हैं हम लोग पहले अपने Editorial Discussion के ऊपर, क्योंकि आज काफ़ी सारे अच्छे एडिटोरियल्स हैं। तो आज का Editorial Discussion काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, मतलब ज़्यादातर Editorial इंपॉर्टेंट है, पांच Editorial हैं, सब कुछ डिस्कस करेंगे। देखो कल क्या हुआ था, कल Editorial बहुत कम इंपॉर्टेंट थे, एक आधी इंपॉर्टेंट था तो मैंने कल वो डिस्कस किया था, शायद तीन डिस्कस किए थे। तो काफ़ी सारे कमेंट कर रहे थे, मतलब एक आध कमेंट मैंने देखा था जहाँ पर लोग का कहना था कि सर सारे Editorial डिस्कस कर लिया करो। देखो सारे Editorial डिस्कस करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आपका टाइम वेस्ट होना है बिल्कुल। जैसे यहाँ पर आप देखोगे भारत जोड़ो यात्रा, अगेन आपके किसी काम का Editorial नहीं है। यहाँ पर यह है पर्टिकुलर स्टेट एलडीएफ गवर्नमेंट को लेकर ये किसी काम का नहीं है, तो यहाँ पे टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो। उसके अलावा ये है, ये दमदार है, यहाँ पे हम इसको डिस्कशन करेंगे पूरा डिटेल से। ये वाला आर्टिकल, ये वाला Editorial काफ़ी अच्छा है, इसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो जहाँ जहाँ पर टाइम बेसिकली यहाँ पर बच सकता है तो क्यों ना बचाया जाए, ठीक है। तो फालतू में आप इसके पीछे मत पड़ा करो। जितना आपको मैं वीडियोस के अंदर, ये दो वीडियोस आप चैनल से कवर कर रहे हो ना, मतलब सारे करंट अफेयर UPSC और स्टेट पीएससी के पर्सपेक्टिव से कवर कर रहे हो, बहुत डिटेल में कवर कर रहे हो। आपके दोनों न्यूज़पेपर मैं लेकर चल रहा हूँ, इंडियन एक्सप्रेस और साथ ही साथ में The Hindu को भी, कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज को भी कवर करके चल रहा हूँ। तो आप आराम से, क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं जो कि मुझे बताते हैं कि यहाँ पे हम आपके वीडियोस के ऊपर डिपेंडेंट हैं, आप बेफिक्र रहो, पूरी तरह से डिपेंडेंट हो, मुझे पता है, और आप लोग यहाँ पर आराम से चीज़ों को फॉलो करो और आपका रिजल्ट भी आएगा डेफिनेटली, ठीक है। चलो देखते हैं यहाँ पे। लेकिन आपको पता होगा हमेशा Editorial Discussion से पहले हम लोग एक मेंस का क्वेश्चन लेते हैं। तो आज का मेंस का क्वेश्चन क्या है, पहले हम इसको समझेंगे। इंपॉर्टेंट है, रिसेंटली आपको पता होगा national food security act recently news में था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को राशन प्रोवाइड करवाया गया है। आने वाले समय में एक साल तक और राशन प्रोवाइड करवाने वाले हैं फ्री में, तो इस वजह से न्यूज़ में था, डिटेल से मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह बोलता है कि जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, इसके साथ साथ प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है, ये जो दो इंपॉर्टेंट स्कीम्स आपको देखने को मिल रही है ना, ये पेंडेमिक के समय में एक स्टार अचीवमेंट की तरह काम करी हैं। यानी पेंडेमिक के टाइम पर इन्होंने फ्री में काफ़ी सारे लोगों को राशन प्रोवाइड करवाए और कहीं ना कहीं यही हमारे लिए एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो इस पर आप क्या समझते हो, ये आपको बताना है, ठीक है ना। तो अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो महामारी के दौरान प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के साथ साथ जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है ना, ये हमारी स्वतंत्रता के पिछहत्तरवें वर्ष की प्रमुख उपलब्धियाँ हैं, ठीक है ना। उस चीज़ को यहाँ पर ये दर्शाता भी है, मतलब इन पिछहत्तर सालों की, मतलब जो देश की आज़ादी हुई है ना, सेवेंटी फाइव ईयर्स पूरे हो चुके हैं, तो उसमें एक बहुत बड़ा अचीवमेंट ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट और साथ ही साथ में P M G K A Y है। तो आप इससे क्या समझते हो, यानी कि आपको इनके अचीवमेंट्स के बारे में समझाना है, इन दोनों स्कीम ने किस तरीके से काम किया है, कोविड में कैसे सपोर्ट किया है, क्या काम करती है, इनके अंदर क्या क्या फैसिलिटीज़ है, वो सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करनी है। ढाई सौ शब्दों में आपको आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। लगभग इकतालीस हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ पर जुड़ चुके हैं, आप भी जाकर जुड़कर अपने आंसर्स को लिख सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि जब भी आप अपने आंसर्स को लिखोगे तो एक छोटा सा काम ये करना है कि एक दूसरे के आंसर्स को रिव्यू करना है। एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो उससे ढेर सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो कि आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर पाओगे, साथ ही साथ में सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उन चीज़ों को उनको बता पाओगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को। तो Editorial में हमारा सबसे पहला Editorial आता है यहाँ पर ये वाला, इसको राजीव भाटिया साहब ने लिखा है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है ये ये बात करते हैं अफ्रीका के इंपॉर्टेंस के बारे में। देखो अफ्रीका जो पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि अफ्रीका को दुनिया भर में रिप्रेजेंटेशन इतना मिलता नहीं है। चाहे आप यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात कर लो, चाहे आप जी ट्वेंटी ग्रुप की बात कर लो, तो जो बड़े बड़े ग्रुप्स हैं ना इंटरनेशनल लेवल पर, यहाँ पे अफ्रीका को कोई भी रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा है। तो उसको लेकर इन्होंने ये पर्टिकुलर आर्टिकल लिखा है कि किस प्रकार से अब दुनिया भर की कंट्रीज़ अफ्रीका के पीछे पड़ी हुई हैं।
आप देखोगे कि यूएसए जो है आज के समय पर अफ्रीका के साथ में यहाँ पर बातचीत कर रहा है और उसके बाद में चाइना का कितना बड़ा इन्वॉल्वमेंट है और इंडिया लंबे समय से अफ्रीका से कनेक्टेड है ही, क्योंकि अफ्रीका के अंदर में अपने आप में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है जो कि चाइना आज के समय में इस चीज़ को देखता हुआ चाइना लगातार इन्वेस्टमेंट करता जा रहा है अफ्रीका के अंदर में। तो वो कंसर्न वाली बात भी है। तो भारत को यहाँ पे उभर कर आने पड़ेगा, भारत को किस प्रकार से पूरे अफ्रीका के साथ में अपने रिलेशंस को मेंटेन करना है वो चीज़ यहाँ पे राइटर ने बताई है। तो वो यहाँ पे मैं आपको डिटेल से समझाने वाला हूँ कि किस प्रकार से अफ्रीका के साथ में हम रिलेशंस को मेंटेन कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक मैप को देखो, ये हमारा वर्ल्ड मैप हो गया, यहाँ पर आप देखोगे ये हमारा महान भारत हो गया और इंडिया के कंपैरिजन में पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट यहाँ पे नजर आएगा। ये पूरा का पूरा जो है ना ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, लाइक कई सारे देश हैं, 54 कंट्रीज आपको इस पूरे कॉन्टिनेंट में देखने को मिल जाती हैं। क्लियर हुई बात? तो यहाँ पर पहली चीज़ राइटर ये बोलते हैं कि देखो इस बार ना जी ट्वेंटी का समिट होता है, सॉरी जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है वो किसके हाथ में आती है, वो इंडिया के हाथ में इस बार जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी आ जाती है। ठीक है, अब हुआ क्या है कि भारत यहाँ पे कहीं ना कहीं आने वाले समय में याद रखा जा सकता है दुनिया भर में। क्यों? क्योंकि इस बार जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी है, हम लोग क्या कर सकते हैं, जो ग्लोबल साउथ है, ग्लोबल साउथ मतलब दुनिया भर का जो सदर्न पोर्शन है, यानी कि ये पूरा का पूरा वर्ल्ड मैप हुआ, इसका सदर्न पोर्शन, सदर्न पोर्शन में पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट आता है, जिसको मैंने अभी आपको मैप में दिखाया था। तो जो ग्लोबल साउथ है ना, इसको हम क्या कर सकते हैं, कहीं ना कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो दर्शा सकते हैं, इसके इंपॉर्टेंस को समझ सकते हैं। कहीं ना कहीं जो पूरा का पूरा अफ्रीका है उसके बारे में बात की जा रही है। अफ्रीका जिसके अंदर लगभग 54 कॉन्टिनेंट सॉरी 54 कंट्रीज़ नज़र आती हैं, चौवन कंट्री का पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट है। और ये जितनी भी कंट्रीज़ है ना, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि ये कंट्रीज़ कहीं ना कहीं कुछ कंट्रीज़ डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जहाँ पे डेवलपमेंट चल रहा है, और कुछ कंट्रीज़ लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ है जहाँ पर बिल्कुल भी विकास आपको नहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, हालात ज़्यादा ख़राब हैं कुछ कंट्रीज़ के अंदर तो, और जो गरीबी वगैरह काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है अफ्रीका के कई सारे कंट्रीज़ के अंदर में। बात क्लियर हो गई। तो बोला यह जा रहा है राइटर के थ्रू कि इंडिया जो है ना यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, अफ्रीका को आगे लेकर आ सकता है अपने जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के अंदर में। जो ये जी ट्वेंटी का समिट होगा इसमें यहाँ पे हम अफ्रीका को इन्वाइट कर सकते हैं, इवन अफ्रीका को एक पर्टिकुलर मेंबर बना सकते हैं जी ट्वेंटी का, है ना। अफ्रीका का जो पूरा यूनियन है, अफ्रीकन यूनियन, इसको हम जी ट्वेंटी का मेंबर बना सकते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, तो ये इंडिया कर सकता है इस बार, तो वो चीज़ यहाँ पर राइटर दर्शाते हैं। अब ये बोला गया कि इंडिया को करना भी होगा, क्यों? क्योंकि आज के समय में आप देखोगे जो यूएस है ना, वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं अफ्रीका को आज के समय पर इंपॉर्टेंस दे रहा है। यूएस और अफ्रीका के बीच में एक समिट अभी रिसेंटली हुई थी, आपको पता होना चाहिए। इनके बीच में जो दूसरा समिट हुआ था ना, वो तेरह से पंद्रह दिसंबर के बीच में यहाँ पर एक समिट हुआ था। ठीक है, तो तेरह से पंद्रह दिसंबर के बीच में यूएस और अफ्रीका के बीच में दूसरा समिट हुआ था, जहाँ पे 49 कंट्रीज़, जो उनचास कंट्रीज़ हैं अफ्रीका की, इसके लीडर हो गए और साथ ही साथ में यूएस के प्रेसिडेंट जो बाइडन हो गए।
इन ये सभी लोग आपस में बैठकर इन्होंने बातचीत करी थी और बातचीत करते हुए यहाँ पर आप कह सकते हो कि इन्होंने कई सारे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कस किया, जैसे पॉलिटिकल टॉपिक्स हो गए, सिक्योरिटी का, इकोनॉमिक कोऑपरेशन कैसे किया जा सकता है, वो सारे टॉपिक्स यहाँ पर डिस्कस करे गए। ठीक है, अब यहाँ पे बात यह है कि क्या जो बाइडन गए थे क्या अफ्रीका में? नहीं, जो बाइडन नहीं गए थे। ये सारे लोग यहाँ पर जो बाइडन से मिलने के लिए यहाँ पे गए थे, यानी कि यूएस में ये मीटिंग जो रिसेंटली हुई थी। ठीक है, इससे यहाँ पर क्या हुआ, इन लीडर्स ने यहाँ पर डिस्कशन किया कि कैसे हम लोग कोविड नाइन्टीन का जो पेंडेमिक का इम्पैक्ट है इसको कैसे कम कर सकते हैं, कैसे फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवा सकते हैं, कैसे यूएस और अफ्रीका के बीच में जो रिलेशंस हैं वो और ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रेंथन हो सकते हैं और ज़्यादा मजबूत हो सकते हैं। इन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर डिस्कशन किया गया। ठीक है, और साथ ही साथ में जो बाइडन ने काफ़ी सारी चीज़ों के ऊपर यहाँ पे फोकस किया कि हम अफ्रीका को सपोर्ट करेंगे, है ना, अफ्रीका को हर चीज़ में यहाँ पर सपोर्ट करेंगे, जितनी भी प्रॉब्लम जो भी चैलेंजेस है वहाँ पे यूएसए अफ्रीका के साथ में खड़ा रहेगा। तो इस प्रकार की बातें जो बाइडन ने इनके साथ में बोली भी हैं, यानी जो लीडर्स आए थे इनके साथ में डिस्कशन किया गया। अब क्या हुआ, इस पूरे मीटिंग के दौरान कई सारे इंपॉर्टेंट जो डिसीजंस हैं वो लिए गए। इंपॉर्टेंट डिसीजंस में अगर हम लोग बात करें, पहला डिसीजन, अब पहला डिसीजन सुनना, तो यूएस ने यहाँ पर अनाउंसमेंट कर दिया है कि जो अफ्रीकन यूनियन है, यानी इन कंट्रीज़ का पूरा का पूरा जो ग्रुप है, मतलब ये पूरा का पूरा यूनियन इन्होंने बनाया हुआ है, जैसे यूरोपियन यूनियन है ना, वैसे यहाँ पर अफ्रीकन कंट्रीज़ का पूरा का पूरा अफ्रीकन यूनियन है। तो यूएस ने अनाउंस किया कि अफ्रीकन यूनियन को हम सपोर्ट करेंगे, सपोर्ट ये करेंगे कि अफ्रीकन यूनियन जी ट्वेंटी को ज्वाइन कर ले। ठीक है, जो जी ट्वेंटी ग्रुप है आपको पता होगा इसमें यूरोपियन यूनियन के साथ साथ उन्नीस कंट्रीज़ हैं, तो उन बीस देशों का ये पूरा का पूरा ग्रुप आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो इसमें यहाँ पर अफ्रीकन यूनियन को भी ऐड कर दिया जाए, यानी अफ्रीकन कंट्रीज़ को जी ट्वेंटी के अंदर अपना रिप्रेजेंटेशन मिल जाए, इस प्रकार की चीज़ों के ऊपर यहाँ पे अमेरिका सपोर्ट करेगा। तो पहली चीज़ तो अमेरिका ने ये बोल दी है। दूसरा, यहाँ पे अमेरिका ने अफ्रीकन यूनियन को वादा ये दिया कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर में टोटल जो है वो पंद्रह मेंबर्स हैं, दस तो यहाँ पे नॉन परमानेंट है और पाँच यहाँ पे परमानेंट है। तो अमेरिका ये बोलता है कि हम क्या करेंगे, अफ्रीकन यूनियन को कहीं ना कहीं यूएनएससी के अंदर जो परमानेंट मेंबरशिप है उसकी तरफ भी बढ़ावा देने के ऊपर काम करेंगे, यानी कि जो यूएनएससी के अंदर में परमानेंट पाँच मेंबर्स है ना, यहाँ पे अफ्रीका को भी एक रिप्रेजेंटेशन मिले, ये इसके ऊपर हम जोर देंगे। तो वो चीज़ यहाँ पर दो प्रकार के प्रॉमिस यहाँ पे अमेरिका ने अफ्रीका से कर दिए। ठीक है, तीसरा प्रॉमिस और किया, तीसरा प्रॉमिस क्या है कि जो अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, साथ ही साथ में यहाँ की जो वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस, ये दोनों ही अफ्रीका को अगले साल विजिट करेंगे साल 2015 में। तो कहोगे ये कोई खास बात है क्या? हाँ, विजिट करना खास बात इसलिए क्योंकि यूएस प्रेसिडेंट की अगर हम लोग बात करें तो आखिरी यूएस प्रेसिडेंट ने 2015 में ही अफ्रीका को विजिट किया था। तो आज यहाँ पर छः सात साल हो चुके हैं कोई भी यूएस प्रेसिडेंट अफ्रीका में विजिट नहीं करे हैं। तो अगले साल यहाँ पर जो बाइडन और साथ ही साथ में उनकी वाइस प्रेसिडेंट जो है कहीं ना कहीं यहाँ पर अफ्रीका में अगले साल विजिट करने वाली हैं, ठीक है। तो ये तीसरा प्रॉमिस किया गया। तो ये तीन प्रकार के प्रॉमिस करे गए। राइटर ने यहाँ पे बोला ठीक है, यहाँ पे दो प्रॉमिस पूरे हो सकते हैं। पहला वाला पूरा हो सकता है कि हाँ जी ट्वेंटी का मेंबर यहाँ पे अफ्रीकन यूनियन को बनाया जाएगा, तो पहला वाला प्रॉमिस पूरा हो सकता है। दूसरा वाला प्रॉमिस भी पूरा हो, सॉरी तीसरा वाला प्रॉमिस भी पूरा हो सकता है। तीसरा वाला प्रॉमिस क्या है कि ये दोनों जो है प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट ये अफ्रीका में जाएंगे साल 2023 में। लेकिन इसके बीच वाला जो प्रॉमिस किया है ना अमेरिका ने, ये पूरा नहीं कर सकते। ये यहाँ पे प्रॉमिस था यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर जो परमानेंट मेंबरशिप है इसके अंदर यहाँ पे अफ्रीका को ऐड करना, ये अभी तक यहाँ पर इंडिया के लिए नहीं हो पाया, इंडिया को यहाँ पे फेवर नहीं मिला, तो अफ्रीका को किस प्रकार से फेवर मिलेगा? अगर ऐसा होता भी है तो इसमें बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, वो चीज़ यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं, ठीक है, बात क्लियर हो गई। देन उसके बाद में जब ये समिट चल रहा था अमेरिका और इन अफ्रीका का, उस समिट के दौरान ये सारा डिस्कशन हुआ है, वो मैंने आपको बताया। उसके अलावा अमेरिका ने यहाँ पे कोई अनाउंसमेंट किया है, अनाउंसमेंट एक और किया गया। क्या किया गया कि हम क्या करेंगे, अफ्रीका में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएंगे, अलग अलग इनिशिएटिव्स को चलाएंगे। यहाँ पे बोला गया इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के थ्रू सपोर्ट प्रोवाइड करवाया जाएगा पूरे अफ्रीका को, है ना। कई सारे प्रोग्राम्स हम लोग स्टार्ट करेंगे ताकि क्या कर सकें, अफ्रीका और यूएसए के रिलेशंस को और ज़्यादा मजबूत कर सकें और अफ्रीका में जो सिक्योरिटी है हम लोग उसको प्रमोट कर सकें। इसके लिए यहाँ पे हमने टारगेट रखा है कि आने वाले समय में, आने वाले तीन सालों के अंदर में लगभग पचपन बिलियन डॉलर का जो इन्वेस्टमेंट है वो किया जाएगा, ठीक है। वहाँ पे ये अमेरिका की साइड से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, इस प्रकार से ये बात यहाँ पर मेंशन की जा रही है, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर सब कुछ कहाँ पे डिस्कशन हुआ है, ये सारी बातचीत हुई है अफ्रीका और साथ ही साथ में अमेरिका के समिट के दौरान। तो यहाँ तक आर्टिकल मैंने पूरा समाप्त कर दिया है, ठीक है। अब बचा इतना आर्टिकल, अब यहाँ से कहानी को यानी चाइना से शेडो से कवर करेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें बहुत अच्छे से लिंक होते हुए समझ में आ रही होंगी। अब हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं यहाँ से क्या कॉन्टेक्स्ट है। अब अब यहाँ पे राइटर बोलते हैं कि देखो अमेरिका ठीक है लगा पड़ा है अफ्रीका के साथ में अपने रिलेशंस को मेंटेन करने में, जो कि सही बात है। दूसरी तरफ आप देखोगे चाइना जो है ना वो ऑलरेडी अपने रिलेशंस को अफ्रीका के साथ में एस्टेब्लिश कर चुका है। चाइना को आप देखोगे तो एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है। चाइना आज के समय में पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का चौथा सबसे बड़ा इन्वेस्टर है, जो कि सबसे ज़्यादा पैसा वहाँ पर इन्वेस्ट कर रहा है और ऑलरेडी कर भी चुका है, और अमेरिका से इस मामले में आगे है। साल 2021 को जब आप लोग देखते हो, यानी पिछले साल की अगर हम बात करें तो यूएस, अमेरिका और अफ्रीका का जो व्यापार है वो लगभग 44.9 बिलियन डॉलर्स का हुआ था। लेकिन आप उसी साल में आप देखोगे चाइना और अफ्रीका का व्यापार कितना हुआ था, तो चाइना और अफ्रीका का जो ट्रेड है वो बाप रे दो सौ चौवन यानी 254 बिलियन डॉलर्स का यहाँ पर व्यापार हुआ था। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि अमेरिका और अफ्रीका के जो रिलेशंस है इससे कई गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिलेशंस आपको चाइना और अफ्रीका के देखने को मिलेंगे।
यूएस यहाँ पे बोल रहा है कि हम इन्वेस्टमेंट करेंगे और यूएस ने यहाँ पे कुछ इन्वेस्टमेंट किया है, पिछले साल लगभग थर्टी बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है अफ्रीका में। लेकिन चाइना को देखोगे तो चाइना ने पिछले साल 43 बिलियन डॉलर्स का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। तो हर जगह से यहाँ पर चाइना कहीं ना कहीं आगे निकलता हुआ जा रहा है इस अफ्रीका के मामले में। I hope आपको ये बात समझ में आई। क्यों? क्योंकि अफ्रीका के अंदर अपने आप में ही पूरे के पूरे नेचुरल रिसोर्सेज के भंडार भरे पड़े हैं। आपको पता होगा जितने भी इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो अफ्रीका में ज़्यादातर पाए जाते हैं। और इन नेचुरल रिसोर्सेज को मतलब जिस भी जिस भी कंट्री के अंदर हाथ लग जाए ना, तो कहीं ना कहीं वो कंट्री कहीं ना कहीं लीड करने लगेगी, ये आप मान सकते हो। ठीक है, अफ्रीका के पास में इतने सारे रिसोर्सेज नहीं है कि उन नेचुरल रिसोर्सेज को निकाल कर वो यहाँ पर उसका प्रॉपरली यूज़ कर सकें। तो चाइना का टारगेट भी यही है कि वो सारे नेचुरल रिसोर्सेज निकाल कर यहाँ पर जो चाइना है वो कहीं ना कहीं ग्लोबल लीडर बनकर निकल कर आए। ठीक है, बात क्लियर हो गई। और इसी प्रकार से आप देखोगे जैसे अमेरिका और अफ्रीका ने भी रिसेंटली बातचीत करी थी ना, इसी प्रकार से चाइना और पूरे के पूरे अफ्रीकन कंट्रीज़ के बीच में भी बातचीत होती है। और इन्होंने यहाँ पर क्या कर रखा है, एक पूरा ग्रुप बना रखा है जिसको हम लोग बोलते हैं एफ ओ सी ए सी के नाम से। अब ये एफ ओ सी ए सी क्या है? यह है forum on China Africa cooperation. ठीक है ना, यहाँ पे चाइना और अफ्रीका दोनों मिलकर बातचीत करते हैं। इस बॉडी को अक्टूबर साल 2000 में बनाया गया था। और यहाँ पे क्या बात करी गई है कि हर तीन साल में ये मीटिंग होती है, हर तीन साल में अफ्रीका और चाइना मिलते हैं और इवन यहाँ पर जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट हैं वो भी यहाँ पर मिलते हैं। और आने वाले आप कह सकते हो कुछ टाइम में ये मीटिंग होने वाली भी है। अभी क्योंकि आखिरी मीटिंग जो है वो 2021 में हुई थी दाकर के अंदर में, तो अभी जब जल्दी मीटिंग होगी, दूसरी मीटिंग होगी, तो वहाँ पे कई सारे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन किया जाएगा। तो जो चाइना ने सपोर्ट किया है अफ्रीका को ना, उसका रिटर्न भी मिला है। रिटर्न क्या मिला है कि अफ्रीका का सपोर्ट भी चाइना की तरफ आया है। किस किस मामले में? चाइना के कई सारे प्रोग्राम्स हैं, ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव हो गया, belt and road initiative B R I हो गया, इन सबको यहाँ पे सपोर्ट अफ्रीका वालों ने भी दबा कर किया है। तो दोनों के रिलेशंस यहाँ पर आपको काफ़ी स्ट्रॉन्गर देखने को मिल जाते हैं। क्लियर हुई बात। अब बात आती है इम्प्लीकेशंस फॉर इंडिया कि इंडिया के लिए यहाँ पर क्या बात है, इंडिया के लिए इंडिया को क्या करना चाहिए। देखो इंडिया की जो इक्विटी अफ्रीका में, ये तो हमने बात कर ली अमेरिका अफ्रीका, फिर चाइना अफ्रीका, अब बात करते हैं इंडिया अफ्रीका। तो अमेरिका अफ्रीका, चाइना अफ्रीका से भी पुराने इंडिया और अफ्रीका के रिलेशंस हैं। इंडिया की इक्विटी अफ्रीका में अपने आप में और ज़्यादा पुरानी है। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ कि आप देखोगे भले ये कंट्रीज़ जो है लगातार इन्वेस्टमेंट कर रही हो, लेकिन जो मेन सपोर्ट है ना, जैसे दवाइयों का और काफ़ी सारी चीज़ों का सपोर्ट, वो इंडियन गवर्नमेंट ने है वो प्रोवाइड करवाया है। ठीक है, तो अब हमारे पास में एक टारगेट भी आ जाता है कि हम अपने रिलेशंस को एक अल्टीमेट लेवल पर लेकर चल सकते हैं, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के समय में, या देखो कोविड नाइन्टीन आया, इकोनॉमी जो है पूरी तरह से कंट्रीज़ की डाउन हो गई है, देन रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ, तो ये सारी प्रॉब्लम्स हुई। इन प्रॉब्लम्स की वजह से डायरेक्टली इंटरनेशनल लेवल पर इंपैक्ट पड़ा है, इंटरनेशनल मार्केट में इंपैक्ट पड़ा है, और उसका इम्पैक्ट क्या करना पड़ा, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है उनको फेस करना पड़ा, और ख़ासकर जो अफ्रीकन कंट्रीज़ है उनको फेस करना पड़ा।
तो इस पूरे सिचुएशन के दौरान, इन क्राइसिस के दौरान भारत इकलौती कंट्री था जिन्होंने फूड सिक्योरिटी में या फिर कई सारी सिक्योरिटी में जो है इन अफ्रीकन कंट्रीज़ को सपोर्ट किया, ठीक है। तो वही बात बोली जा रही है कि अफ्रीकन यूनियन की साइड से भी इंडिया को सपोर्ट मिलता है और हमारा सपोर्ट भी अफ्रीका की साइड में रहता है। तो बात यह की जा रही है कि इस बार यानी कि जो जब हमारे पास में जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी की प्रेसिडेंसीशिप हमारे हाथ में है ना, तो हमें काम ये करना चाहिए किसी दूसरे कंट्री के सपोर्ट के बजाय हमें खुद से ही इस अफ्रीका को इस जी ट्वेंटी का एक मेंबर बना लेना चाहिए। हम अगर मेंबर बना लेते हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये अफ्रीका के लिए काफ़ी अच्छी बात होने वाली है। प्लस अफ्रीका के नज़र में यहाँ पर आप कह सकते हो इंडिया की वैल्यू और ज़्यादा बड़ी होगी, हम यहाँ पर आराम से काम कर पाएंगे, अफ्रीका और इंडिया साथ में मिलकर काम कर पाएंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको पता होगा इंडिया और अफ्रीका के बीच में भी बातचीत होती है, इनके बीच का एक समिट है जिसको हम लोग इंडिया अफ्रीका फोरम समिट बोलते हैं। तो चौथी समिट यहाँ पर जल्दी होगी 2024 में, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। तो जल्दी करनी भी चाहिए, 2024 के अंदर जल्दी जल्दी कर लो ये समिट, क्योंकि यहाँ पर आखिरी समिट जो है वो 2015 में हुई थी। तो इस वजह से हमें ज़रूरी है कि हम जल्दी जल्दी मीटिंग भी करा करें, ठीक है ना। तो वो बात यहाँ पे बोली जा रही है कि 2024 तक एक अर्ली समिट कर ली जाए जहाँ पे अफ्रीका के साथ में कई सारे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन जो है वो भारत करेगा, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपको ये आर्टिकल देखने को मिलेगा। I hope आपको यहाँ पर ये अच्छे से समझ में आ चुका होगा कि अफ्रीका का इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा है, कैसे यहाँ पर जो कंट्रीज़ हैं वो इसके पीछे लगी हुई देखने को मिलती हैं, क्योंकि इसके खुद के नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। क्लियर हो गई बात। चलो आगे आते हैं उसके बाद अगले पर्टिकुलर Editorial की तरफ। नेक्स्ट Editorial जो है ना, ये बात करता है साल 2022 में, यानी कि इस पूरे साल में, अब ये साल समाप्त हो रहा है तो पूरे साल में लोगों ने इंटरनेट पर क्या-क्या सर्च किया है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो देखोगे कुछ 10 पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए, 10 चीज़ें जो सबसे ज़्यादा इंटरनेट पर सर्च करी गई हैं। क्या-क्या सर्च करी गई हैं आओ देखते हैं। नंबर 1 पर क्या है? नंबर 1 पर है I P L 2022, I P L 2022 सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। सेकंड नंबर पर आप देखोगे तो सेकंड नंबर पर क्या है, कोविन। कोविन प्लेटफॉर्म जहाँ पे कोविड के लिए वैक्सीनेशन के लिए आपको रजिस्टर करवाना है वो सर्च किया गया। सेकंड नंबर के बाद यहाँ पे थर्ड नंबर पर क्या सर्च किया गया, थर्ड नंबर पर है फीफा वर्ल्ड कप सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। देन फोर्थ नंबर पर एशिया कप सर्च किया गया। देन फिफ्थ नंबर पर सर्च किया गया ICC T twenty cricket world cup. Then उसके बाद में सिक्स नंबर पर ब्रह्मास्त्र जो मूवी है इसका पार्ट 1 ये सबसे ज़्यादा सर्च किया गया। देन उसके बाद में फिफ्थ नंबर के बाद में ये सिक्स मैंने आपको बता दिया, सिक्स के बाद में सेवन्थ नंबर क्या है भाई, सेवन्थ नंबर पर सर्च किया गया ई श्रम कार्ड पोर्टल। फिर उसके बाद में एट्थ नंबर पर सबसे ज़्यादा सर्च किया गया है क्या, एक सेकेंड रुक जाओ, वो है कॉमनवेल्थ गेम्स। फिर नवे नंबर पर सबसे ज़्यादा सर्च किया गया है के जी एफ चैप्टर 2। फिर उसके बाद में 10वें नंबर पर I S L.
तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि सर्च करी गई है साल 2022 में। आपने भी कोई ना कोई चीज़ इसमें से सर्च करी होगी, है ना। तो 2022 में सबसे ज़्यादा लोगों ने इन्हीं चीज़ों को सर्च किया है, ऐसा आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो उसको लेकर एक छोटा सा आर्टिकल था, एक डेटा था। आगे आगे कोई आर्टिकल पब्लिश होगा इसके ऊपर तो आप आराम से उसको हैंडल कर पाओगे, बस कहने का इतना पर्पज़ है, ठीक है। नेक्स्ट पर्टिकुलर Editorial पर आते हैं। अगला Editorial बात करता है retelling of the Indian migrant workers plight. अब ये क्या है इसको समझते हैं। देखो, भारत से कई सारे लोग विदेशों में जाते हैं काम करने के लिए, है ना, माइग्रेंट वर्कर्स वो कहलाते हैं। जब कई सारे लोग काम करने के लिए जाते हैं, वो हमें कई सारा पैसा जो है वो अपने देश में वापस भेजते हैं, उसको हम लोग रेमिटेंस बोलते हैं। तो रेमिटेंस के मामले में भारत बहुत आगे है, है ना। लेकिन आप देखोगे जो लोग माइग्रेट कर रहे हैं, जो इधर से दूसरे देशों में काम करने के लिए जा रहे हैं, उन लोगों को कई सारी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल रही हैं। उसके लिए हम लोग एक लॉ लेकर आ रहे थे ताकि उन लोगों को एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाया जाए, लेकिन वो लॉ अभी तक नहीं आया है। तो उसके ऊपर यहाँ पे राइटर जोर दे रहे हैं। तो ये दो राइटर आपको देखने को मिलेंगे जिन्होंने मिलकर इस आर्टिकल को लिखा है, ठीक है। आओ समझते हैं क्या कहना है इनका। इस पर्टिकुलर Editorial में राइटर बोलते हैं कि देखो, इस साल जो इंटरनेशनल माइग्रेंट डे है ये कब सेलिब्रेट करा गया? ये बेसिकली ऑब्जर्व किया गया था 18 दिसंबर को। 18 दिसंबर को इंटरनेशनल माइग्रेंट डे ऑब्जर्व किया गया। और आप देखोगे यहाँ पर क्या है कि हमने देखा साल 2020 में जब कोविड वगैरह काफ़ी तेज़ी से फैल रहा था, तो उस समय पर कई सारे जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उन्होंने ढेर सारी प्रॉब्लम्स फेस करी हैं, ठीक है ना। कोविड के अलावा भी आप देखोगे कई सारी प्रॉब्लम्स हैं, जैसे तालिबान ने अफगानिस्तान को कब्जा लिया, देन उसके बाद में रशिया ने यूक्रेन को अटैक किया, गरीबी एक हद से ज़्यादा बढ़ती चली गई, क्लाइमेट चेंज देखने को मिला, कई सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर फेस करने को मिली हैं। इन प्रॉब्लम्स की वजह से क्या होता है कि कई सारे जो माइग्रेंट वर्कर्स जो कि काम कर रहे थे विदेशों में, उनको भागकर आना पड़ा इंडिया के अंदर में। अब भागकर आने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, वो जॉबलेस हो गए, यहाँ पे उन लोग को कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा। तो वो प्रॉब्लम्स में यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं कि माइग्रेंट वर्कर्स ने क्या क्या प्रॉब्लम फेस करी हैं, उसको लेकर ये बात कर रहे हैं, ठीक है। तो कहोगे ये टॉपिक तो पुराना है, इसी वजह से तो उन्होंने रीटेलिंग बोला है कि मैं इस टॉपिक को लेकर दोबारा से चर्चा कर रहा हूँ, दोबारा से आपको एक डेटा प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो माइग्रेशन का एक डेटा है, उस डेटा को यूज़ कर सकते हो आप अपने मेंस के अंदर में। तो वो डेटा ध्यान से सुनना, डेटा के अंदर क्या बोला गया। जो हमारे पास में एक ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ माइग्रेशन, ठीक है ना, इनकी एक रिपोर्ट आती है वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट। तो जो साल 2022 की रिपोर्ट है ना, वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट 2022, इस रिपोर्ट में बताया गया कि लगभग साल 2020 में यानी कोविड के समय में 281, 281 मिलियन इंटरनेशनल माइग्रेंट्स थे जो कि यहाँ पर दुनिया भर में देखने को मिलते थे 2020 में। फिर उसके अलावा आप देखोगे इससे पहले की बात करें 2019 में तो ये 169 के आसपास माइग्रेंट्स हुआ करते थे। 2020 में आप देखोगे तो 164 के आसपास हुआ करते थे। तो मतलब सबसे ज़्यादा माइग्रेंट्स आपको 2022 में ही देखने को मिल जाते हैं। पूरे साल में काफ़ी सारे लोग यहाँ पर, मतलब साल 2020 की अगर हम लोग बात करें तो काफ़ी सारे लोग जो है वो बाहर जाकर काम कर रहे थे। इंटरनेशनल माइग्रेंट्स आपको देखने को मिलेंगे दुनिया भर में, इधर से उधर जो है वो ट्रैवल करके काम कर रहे थे, ठीक है, तो जब इतना बड़ा जो पूल आप देख रहे हो दुनिया भर में 281 मिलियन के आसपास इंटरनेशनल माइग्रेंट्स है दुनिया भर में, तो इसमें आप देखोगे तो दुनिया में सबसे ज़्यादा माइग्रेंट्स कहाँ कहाँ से जाते हैं, तो वो साउथ एशिया से। साउथ एशिया के अंदर जहाँ पर भारत भी आपको देखने को मिलेगा। तो भारत से भी कई सारे लोग जो है ना वो विदेशों में काम करने जाते हैं और ख़ासकर कहाँ पे काम करने जाते हैं, ज़्यादातर UAE, Saudi Arabia, Kuwait, Oman, इन देशों के अंदर जो एक गल्फ़ कंट्रीज़ है ना, इन्हीं कंट्रीज़ के अंदर सबसे ज़्यादा काम करने के लिए लोग जाते हैं। अब आप लॉन्ग टर्म अगर डेटा देखते हो तो माइग्रेशन कोई एक जैसा नहीं चल रहा है, माइग्रेशन अलग लेवल पर चल रहा है सभी देशों के अंदर में। हमने देखा पिछले कुछ सालों के अंदर में जो सबसे ज़्यादा केसेस हैं, लगभग हमने ये देखा कि 300 जो इंडियन इंजीनियर्स हैं इनको तमिलनाडु से इनकी तस्करी करी गई म्यांमार के अंदर में, है ना, वहाँ पर क्रिप्टो स्कैम को लेकर काम करवाया गया। 20 इंडियन नर्स की तस्करी करी गई है यूएई के अंदर में। तो इस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पर नज़र आ रही हैं। ठीक है, तो जो माइग्रेशन है आप देखोगे कहीं ना कहीं काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी क्रिएट करता हुआ नज़र आ रहा है। आप देखोगे केरला सरकार के अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग केरला सरकार ने यह बताया कि साल 2020 में 1.7 मिलियन यानी 17 लाख लोगों के आसपास जो केरला के रहने वाले लोग थे, जो केरलाइट्स थे, तो 17 लाख जो केरलाइट्स हैं ये कोविड के दौरान यानी साल 2020 से साल 2021 के दौरान केरला में वापस आते हैं। कितने लोग? 17 लाख लोग ये वापस आए। अब कुछ लोगों को तो चलो जॉब मिल गई, लेकिन फिर भी 15 लाख लोग जॉबलेस हो गए, उनकी नौकरियां लगातार चली गई। ठीक है ना, तो उन्होंने मतलब काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करी है सर्वाइव करने के लिए कि, कि कुछ लोगों ने अपना अपना खुद का एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को ढूंढा, किसी को जॉब मिला ही नहीं, तो वो प्रॉब्लम्स यहाँ पर फेस करी गई हैं। तो मतलब इतने सारे माइग्रेशन हुआ, कई सारे लोग विदेश में गए काम करने के लिए। अब यहाँ पे जब कोविड वगैरह फैला तो वो वापस से इंडिया में आए तो उनकी जॉब वगैरह चली गई, ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर वो फेस कर रहे थे। ठीक है, तो आप देखोगे इंडिया के अंदर इंडिया कहीं ना कहीं एक सबसे बड़ा माइग्रेंट सेंडिंग कंट्री है। माइग्रेंट सेंडिंग मतलब हमारे देश से कई सारे जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो विदेशों में जाते हैं काम करने के लिए। ठीक है, उसके अलावा आप देखोगे हम लोग कई सारा पैसा भी रिसीव करते हैं, क्योंकि जब ये काम करते हैं तो काफ़ी सारा जो पैसा है वो रिटर्न करते हैं इंडिया के अंदर में, अपनी फैमिलीज़ वगैरह को भेजते हैं, तो वह इंडिया के अंदर में रेमिटेंस की तरह काम करता है। किसकी तरह? रेमिटेंस की तरह। अब क्या हो रहा है कि इंडिया लंबे समय से यहाँ पर ये प्रॉब्लम फेस कर रहा है कि माइग्रेंट्स की जॉब चले जाना या कई सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर देखने को मिलना। कोविड में ये प्रॉब्लम लंबे समय, कोविड में ये प्रॉब्लम बहुत बड़े लेवल पर बढ़ गई। तो क्या हुआ कि इंडिया के पास में ऑलरेडी एक एक्ट है, एमिग्रेशन एक्ट 1983 का। ये एक्ट बहुत पुराना है, 1983 का, ठीक है ना। तो हमने पिछले कुछ सालों में कभी भी जोर नहीं दिया कि हम इन माइग्रेंट वर्कर्स के लिए कुछ कर सकें। इंडियन गवर्नमेंट ने एक बिल तैयार किया था कि हाँ इनके बारे में डिस्कशन किया जा सके, है ना, इनका जो पैसेज इसके बारे में डिस्कशन किया जा सके, माइग्रेंट वर्कर्स को एक सपोर्ट दिया जा सके। तो इसको लेकर एक बिल तैयार किया जा रहा था, लेकिन वो बिल जो है ना वो पास ही नहीं हुआ।
ठीक है, तो वो बिल यहाँ पे पास ही नहीं हुआ, मतलब माइग्रेंट वर्कर्स के लिए अभी तक हम लोग कुछ कर नहीं रहे हैं, ऐसा यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर जो ये विंटर सेशन है पार्लियामेंट का, यहाँ पर भी एक डॉक्यूमेंट जो है वो टेबल किया गया और उस डॉक्यूमेंट के अंदर बताया गया कि लगभग 9 मिलियन के आसपास जो इंडियन माइग्रेंट्स हैं ना, वो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाली कंट्रीज़ में काम कर रहे हैं, जैसे सऊदी अरेबिया, यूएई, कुवैत, इन सब, कतर, इन सब कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा इंडिया से जाने वाले लोग ही काम कर रहे हैं। ठीक है, वो यहाँ पे बताया गया। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने हमें यह दिखाया कि भैया हालत जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी माइग्रेंट वर्कर्स की, लेकिन उस दौरान भी हम इन वर्कर्स को कोई सपोर्ट प्रोवाइड करवा नहीं पाए, वैसा यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं। अब राइटर यहाँ पर बोलते हैं कि प्रेजेंट टाइम में बात करें, यानी आज के समय में जो साउथ एशियन कंट्रीज़ हैं, जिसमें यहाँ पर इंडिया भी आ रहा है, यहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी सारे जो माइग्रेंट एक्टिविस्ट हैं उनके साथ में कई सारी प्रॉब्लम्स हुई हैं। मतलब हमारे देशों से जो माइग्रेंट वर्कर्स जा रहे हैं विदेशों में, वो कई सारी प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं। जैसे क्या क्या प्रॉब्लम है, पेंडेमिक के दौरान हमने देखा कई सारे लोग बेरोज़गार हो गए, है ना, कई सारे लोग बेरोज़ बेरोज़गार हो गए, कई सारे लोगों की जो सैलरीज है वो यहाँ पर कम कर दी गई, या फिर हमने इवन ऐसे केसेस भी देखे कि कई सारे लोगों की सैलरीज दी ही नहीं गई विदेशों के अंदर में, है ना, उनकी सैलरीज यहाँ पर काफ़ी बार कट कर दी गई और अब और कई बार यहाँ पर सैलरीज़ को यहाँ पर बोला गया कि हम प्रोवाइड ही नहीं करवाएंगे, उनसे काम करवा लिया गया। तो ऐसी प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर फेस करने को मिली हैं। ठीक है, तो जो कि कहीं ना कहीं जो लेबर लॉज होते हैं उनको कहीं ना कहीं वॉयलेट करते हुए नजर आएंगे ये सारी चीज़ें। फिर बोला यही जाता है कि जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं इन्होंने क्या फेस किया, इरेगुलर पेमेंट, कभी पेमेंट मिल रही है कभी नहीं मिल रही है, और जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ की कंडीशन ज़्यादा अच्छी है नहीं, है ना, ऐसी प्रॉब्लम भी देखने को मिली है। उसके बाद में अगर इनको कोई तकलीफ़ है तो वो तकलीफ़ कोई सुनने वाला वहाँ पे नहीं बैठा है। तो ये प्रॉब्लम्स यहाँ पर उन्होंने गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर फेस करी है कोविड नाइन्टीन के समय में। इवन आप देखोगे फिलीपींस की बात यहाँ पर करते हैं राइटर, फिलीपींस के अंदर क्या देखने को मिला, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वेज थेफ्ट देखने को मिले, यानी लोगों ने अगर मजदूरी कमाई है ना तो वो चोरी कर ली गई, है ना, माइग्रेंट्स की जो मजदूरियाँ हैं वो यहाँ पर चोरी कर ली गई हैं। तो ऐसी प्रॉब्लम्स यहाँ पर माइग्रेंट वर्कर्स दुनिया भर की कंट्रीज़ के अंदर फेस कर रहे हैं। और इसके अलावा आप देखोगे वेमेन वर्कर्स भी कई सारी प्रॉब्लम फेस कर रही हैं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक बिल तैयार करना पड़ेगा जिसमें जो हमारे माइग्रेंट वर्कर्स विदेशों में काम कर रहे हैं उनको एक प्रोटेक्शन दे सकें, उनके साथ साथ जो वेमेन वर्कर्स हैं उनको भी यहाँ पे हम लोग अटेंशन प्रोवाइड करवा सकें। क्योंकि वेमेन वर्कर की बात करें तो वेमेन वर्कर भी आज के समय में इन गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर ज़्यादातर हैं। उसके अलावा कुछ ऐसे देशों में हैं जहाँ पर हालात बहुत ख़राब हैं, फॉर एग्जांपल इराक, इराक के बाद सीरिया, लीबिया, येमेन, इसराइल, ये कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर हमेशा कोई ना कोई लड़ाई रहती है, बॉम्बार्डिंग वगैरह चलती रहती है। या फिर आप पपुआ न्यू गिनिया, इस प्रकार के देश देखने को मिलेंगे, यहाँ पर कई सारी नर्सेस इंडिया की देखने को मिल जाती हैं। तो वो वेमेन यहाँ पर काम कर रही हैं, उनको भी हमें अटेंशन प्रोवाइड करवाना होगा, उनको भी सपोर्ट करना होगा, ऐसा यहाँ पे बोला गया है। तो फाइनली कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने क्या किया, जो यहाँ पर ये माइग्रेशन पैटर्न है इसके बारे में हमें यहाँ पर जानकारी दी है, है ना। इनने इन्होंने ये चार सारी चीज़ें एक्सपोज करी हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स माइग्रेंट वर्कर्स फेस कर रहे हैं और आगे भी कर सकते हैं। ये सारी जानकारी हमें मिलती है इस कोविड नाइन्टीन के ज़रिए। तो हमें यहाँ पर अभी से ही एक बिल को तैयार करना होगा, एमिग्रेशन बिल 2021, जहाँ पर जो इंटरनेशनल माइग्रेंट्स हैं उनको कैसे सपोर्ट करना है, उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉलिसीज़ वगैरह हम लोग को लेकर आना होगा। वो बात यहाँ पर राइटर मेंशन करते हैं, ठीक है ना। तो I hope आपको ये बात भी क्लियर हो चुकी है। तो ये पर्टिकुलर Editorial भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। उसके बाद ये मैं बता ही चुका हूँ। फिर एक Editorial यहाँ पर यह है सर्वाइकल कैंसर को लेकर। देखो सर्वाइकल कैंसर मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, काफ़ी बार बता चुका हूँ, है ना, कि सर्वाइकल कैंसर क्या है, क्या इशू देखने को मिल रहा है। वही रिपीटेड आर्टिकल है, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि कभी-कभी मैं आपको बोल देता हूँ कि ये आर्टिकल पढ़ लो, आगे Editorial में पब्लिश हो सकता है, बोलता हूँ ना ऐसा मैं, तो उस दौरान भी यहाँ पर ये बोला था। तो पढ़ाते पढ़ाते इतना एक्सपीरियंस हो जाता है कि हाँ पता चल जाता है Editorial पे पब्लिश होगा। तो वही सिमिलर चीज़ यहाँ पे पब्लिश हो चुकी है। आज से तीन दिन पहले मैंने डिस्कस किया था कि जो भी यहाँ पर लड़कियाँ हैं जिनकी उम्र नौ से चौदह साल है, है ना, तो उनको यहाँ पे स्कूल कैंपेन के माध्यम से इस सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन दी जाएगी। और उसके अलावा जो स्कूल में नहीं पढ़ती हैं तो उसके लिए क्या करा जाएगा, जो मोबाइल कैंपेन्स हैं यानी कि घर घर जाकर ये जो वैक्सीन है वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी। सर्वाइकल कैंसर के बारे में मैंने आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पर आप देखोगे जो वेजिना होता है ना, वहाँ पर बेसिकली जो सर्विक्स होता है वहाँ पे जो टिश्यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगते हैं, वो कहीं ना कहीं सर्वाइकल कैंसर बन जाता है। सर्वाइकल कैंसर की वजह से कई सारी महिलाओं की डेथ होती है। इनफैक्ट यहाँ पे जब हम कैंसर की बात करते हैं ना, तो दूसरा सबसे ज़्यादा खतरनाक कैंसर है जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा महिलाएँ पीड़ित होती हैं। तो उसके लिए एक वैक्सीन को बनाया गया, वो वैक्सीन यहाँ पर, मतलब ये सब कुछ ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, परसों ही मैंने आपको पढ़ाया था, आपको याद होगा, तो इस वजह से यहाँ पर इसको मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ। बाकी मैं नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर डेट डाल दूंगा, कौन से तारीख का वो न्यूज़पेपर एनालिसिस है और कौन से मिनट से वो शुरू होता है आर्टिकल, वो भी मैं डाल दूंगा, आप वहाँ से उसके थ्रू गो थ्रू कर सकते हो, ठीक है ना। उसके थ्रू आप यहाँ पे सर्वाइकल कैंसर वाले आर्टिकल को पढ़ सकते हो। एक आखिरी Editorial है, इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे क्या बात की जा रही है, what is C A G audit report on Assam's N R C. N R C के बारे में तो सभी लोगों को पता होगा एनआरसी क्या है। ये बेसिकली यहाँ पर आपको देखने को मिलता है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीज़न। तो एनआरसी के अंदर यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि एनआरसी को तैयार करने में जो ये नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीज़न है ना, इसको तैयार करने में काफ़ी समय लग गया, ठीक है ना। तो इसको लेकर जो कैग है हमारे, comptroller and auditor general of India, पहले कैग क्या होता है मैं आपको ये बताता हूँ, फिर आगे की कहानी को कवर करेंगे। Comptroller and auditor general of India basically एक इंपॉर्टेंट अथॉरिटी है जिसको आर्टिकल 148, जो हमारा संविधान का आर्टिकल 148 है ना, इसके तहत यहाँ पर इस सीएजी को बनाया गया है। इसका काम क्या है, सरकार के पास में जितना भी पैसा आ रहा है, यानी सरकार जितना भी पैसा रिसीव कर रही है, जितना भी पैसा खर्च कर रही है, उसकी ऑडिटिंग, उसकी इन्वेस्टिगेशन करने का काम सीएजी करता है। कोई घोटाला वगैरह तो नहीं हो रहा है, वो सारा काम यहाँ पर सीएजी का है। सीएजी के बारे में सारी बातें हमारे संविधान में आर्टिकल 148 से लेकर 151 के बीच में देखने को मिल जाती हैं।
सीएजी का जो रैंक है ना वो नवे नंबर की रैंक देखने को मिलती है। मतलब यह है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस होते हैं ना, उसी प्रकार की फैसिलिटीज़ हमारे ये comptroller auditor general of India को भी मिलती है, ठीक है ना। आप देखोगे अपॉइंटमेंट की बात है, सीएजी को कैसे अपॉइंट किया जाता है ये ध्यान रखना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सीएजी जो है इंडिया का, ये अपॉइंट किया जाता है हमारे प्रेसिडेंट के थ्रू। हमारे प्रेसिडेंट को हमारे प्राइम मिनिस्टर रिकमेंडेशन देते हैं, तब जाके सीएजी को अपॉइंट किया जाता है। और सीएजी सीएजी क्या करता है, एक ओथ, एक शपथ लेता है हमारे राष्ट्रपति के सामने, और सीएजी को ये इस प्रकार से अपॉइंट कर लिया जाता है। बाकी इनको रिमूव किया जा सकता है क्या? हाँ, देखो रिमूव करने के लिए क्या होगा, जो हमारे पार्लियामेंट के दोनों हाउस हैं यानी लोकसभा राज्यसभा, इन हाउस के अंदर में यहाँ पर आप कह सकते हो एक रेजोल्यूशन पास करना होगा, जिसके तहत हमें पता होना चाहिए कि मतलब कि आप कह सकते हो कि ये ये मेंशन करना होगा कि जो सीएजी है ना ये मिसबिहेव कर रहे हैं, या फिर आप कह सकते हो इनके अंदर क्षमता नहीं है काम करने की, तो इस बेसिस पर यहाँ पर इनको रिमूव किया जा सकता है। तो दोनों हाउसेस का कंसर्न चाहिए, दोनों हाउसेस के बेसिस पर हम यहाँ पर इनको रिमूव कर सकते हैं। या फिर सीएजी का जो बेसिकली मैक्सिमम टर्म है वो पैंसठ साल तक होता है, यानी कि एक व्यक्ति हैं जो कि सीएजी के पद पर हैं, वो पैंसठ साल तक, अगर पैंसठ साल की उम्र तक हो चुके हैं तभी तक वो सर्व कर पाएंगे, या फिर छः साल तक यहाँ पर टर्म तक सर्व कर सकते हैं। दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो पैंसठ साल तक, पैंसठ साल की उम्र तक सर्व कर सकते हैं, या फिर छः साल तक सर्व कर सकते हैं। इन दोनों में से जो भी पूरा हो जाता है उसके साथ ही उनका टर्म जो है वो समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात हो गई हमारे comptroller and auditor general of India की, यानी सीएजी की। काम क्या है वो भी आपने समझ लिया। तो इन्होंने क्या किया, असम की जो एनआरसी रिपोर्ट है ना, इसकी रिसेंटली ऑडिटिंग करी है। यहाँ पे इसकी इन्वेस्टिगेशन करते हुए उन्होंने बोला कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पे नज़र आई हैं इस रिपोर्ट के अंदर में। अब आपको पता होगा असम के अंदर एनआरसी को लेकर बहुत लंबे समय से चर्चा की जा रही है। ये नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीज़न क्या है पहले मैं आपको ये बता देता हूँ। देखो एनआरसी को सबसे पहली बार बनाया गया था 1951 के अंदर असम में, ठीक है ना, ताकि हम क्या कर सकें कि जो लोग इंडिया में पैदा हुए हैं उनकी पहचान की जा सके, और जो लोग माइग्रेंट्स हैं, ठीक है ना, जो लोग यहाँ पर पाकिस्तान या बांग्लादेश से निकल निकल कर आए हैं असम में, उनकी पहचान की जा सके, ताकि उन लोगों को अलग कर दें और जो भारत में पैदा हुए हैं उनको अलग कर दें। इसके लिए एनआरसी को लेकर आया गया था, ठीक है। और क्या होता है, एनआरसी की रिपोर्ट जब यहाँ पर पूरी तरह से तैयार की गई है, इस रिपोर्ट के अंदर यहाँ पे जो फाइनल लिस्ट है वो यहाँ पे 2019 में पब्लिश करी गई थी। उसमें यहाँ पे ये बोला गया कि भारत का नागरिक कौन होगा। भारत का नागरिक वो होगा जो कि बेसिकली यहाँ पर असम में रह रहा है, यानी असम का नागरिक होगा वो असम में जो भी रह रहा है 25 मार्च 1971 से पहले, ठीक है। अगर इस तारीख के बाद यहाँ पर कोई आया है तो बेसिकली वो माइग्रेंट कहलाएगा, और असम अकॉर्ड के तहत क्या होगा, उसको वापस से उसके देश में भेजा जाएगा। तो ये बेसिकली एनआरसी का मकसद था। अब होता यहाँ पर यह है कि लगभग 19 लाख के आसपास जो लोग हैं ना, मतलब कि इस एनआरसी के अंदर में 3.3 करोड़ एप्लीकेशंस को रखा गया, उनकी जांच पड़ताल करी गई, जिसमें से 19 लाख लोग निकल कर आए हैं जिनके पास में प्रॉपर कोई भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं है सिटीजनशिप का, यानी कहीं ना कहीं वो माइग्रेंट वाली कैटेगरी में देखने को मिल रहे हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे वो फाइनल लिस्ट तैयार करी गई है। तो ये जो प्रोसेस है ये अभी पिछले साल रुक गया था, क्योंकि यहाँ पर आप कह सकते हो कि अभी जो फाइनल लिस्ट है वो पूरी तरह से रेडी करनी है, तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने यहाँ पर इसको पॉज कर दिया था, ठीक है।
तो यहाँ पर इस चक्कर में एनआरसी न्यूज़ में था, ये आपको समझ में आ गया एनआरसी क्या है कि इंडिया में जो लोग पैदा हुए उनकी पहचान करना, जो बाहर से लोग आए उनकी पहचान करना, बाहर से जो आए उनको वापस से वहाँ पर भेजना। तो ये बेसिकली एनआरसी का पर्पज़ था। तो इसको रिपोर्ट को जब तैयार किया गया तो उसमें काफ़ी सारी चीज़ें लगती हैं, पूरा सॉफ्टवेयर लगता है, कई सारे लोगों को यहाँ पे रखा गया था जो कि ये काम कर रहे थे, लोगों के डॉक्यूमेंट्स की जाँच पड़ताल कर रहे थे। तो इतना सारा समय लग गया यहाँ पर। तो इस बेसिस पर जो सीएजी है, कॉम्प्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, इन्होंने ये बोला कि देखो ये जो प्रोसेस है ना, इसको हमने अपडेट करना स्टार्ट किया था 2014 में, ठीक है। अब 2014 से आ चुका है समय 2022, समय तो काफ़ी ज़्यादा हो गया और पैसे लगने चाहिए थे जितने, उससे 5 गुना ज़्यादा पैसे लग गए हैं, ठीक है ना। तो यानी कि आपने खर्चा भी ज़्यादा कर दिया है, समय भी बहुत लगा दिया है। तो वो चीज़ यहाँ पे राइटर सॉरी सीएजी जो है वो मेंशन करता है। सीएजी बोलता है कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इन सब चीज़ों की वजह से सीएजी ने ये बोला कि जो ये ऑब्जेक्टिव है ना इस एनआरसी को एक एरर फ्री बनाने का, वो ऑब्जेक्टिव पूरा नहीं होता है, क्योंकि इसके अंदर कई सारी प्रॉब्लम्स हम लोगों को नज़र आती हैं। क्योंकि होता यहाँ पर यह है कि जितने लोगों को यहाँ पे हायर किया गया था काम करने के लिए, उनको प्रॉपर सैलरीज नहीं दी गई, क्योंकि मिनिमम वेज एक्ट जो है ना, जो मिनिमम मजदूरी उनको जो देनी चाहिए थी वो यहाँ पर उनको नहीं प्रोवाइड करवाई गई है, उससे काफ़ी कम पैसा प्रोवाइड करवाया गया है। हालांकि उनके लिए कुछ पैसा दिया गया था लेकिन फिर भी कम पैसा दिया गया। तो ये बात यहाँ पर बोली गई है। तो ये बेसिकली सीएजी ने मेंशन किया कि कहीं ना कहीं जो एनआरसी रिपोर्ट को तैयार किया गया है उसके पीछे कई सारी प्रॉब्लम्स नज़र आती हैं। जितना पैसा लगना चाहिए था उससे ज़्यादा 5 गुना पैसा खर्च कर दिया। दूसरा, यहाँ पर जिसको पैसा देना चाहिए था, जो मजदूर हैं, उनको यहाँ पर मिनिमम वेज एक्ट के अकॉर्डिंग जो एक मिनिमम अमाउंट मिलना था उससे भी कम दिया गया। तीसरी प्रॉब्लम यहाँ पर यह हो गई कि जो भी समय लगाया है ये बहुत ज़्यादा समय लगा दिया है। तो एन आर सी ए जी ने यहाँ पर ये सारी चीज़ें रिकमेंड करी हैं। आई होप आपको यहाँ पे क्लियर हो गया हो गया होगा। तो असम के एनआरसी रिपोर्ट को लेकर सीएजी की क्या रिपोर्ट निकल कर आई है मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। एनआरसी क्या होता है ये समझ लिया, सीएजी क्या होता है और सीएजी क्या बोलता है अपने रिपोर्ट के अंदर में, ये भी आप लोगों ने समझ लिया है। तो ये पूरा का पूरा जो है पर्टिकुलर Editorial होता है हमारा समाप्त। उसके बाद में और क्या आर्टिकल्स हैं, उसके अलावा यहाँ पर आपको कोई इतने इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने को नहीं मिलेंगे, जो थे वो मैंने यहाँ पर आपके साथ में डिस्कस कर लिए हैं और फ्रंट पेज पर एक लौता आर्टिकल था वो भी मैंने आपको कवर करवा दिया है। तो ये था ओवरऑल डिस्कशन। गाइज आज थोड़ा सा डिस्कशन लेट हो गया, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक है ना। न्यूज़पेपर काफ़ी लेट हो गया था, इस चक्कर में मुझे मिल नहीं पाया, तो इस चक्कर में डिस्कशन थोड़ा सा लेट हो गया था। बाकी प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को देखते हैं। तो 2017 का क्वेश्चन था कि कौन सा एक ऐसा पर्टिकुलर एरिया जो कि ग्रेट निकोबार के बिल्कुल पास में है, तो उसका सही उत्तर है श्रीलंका। श्रीलंका आपको बिल्कुल पास में देखने को मिल जाता है ग्रेट निकोबार के, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख पाओगे, सॉरी सुमत्रा, सुमत्रा भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पास में है ग्रेट निकोबार के, तो आप यहाँ पे सुमत्रा इसका सही आंसर कह सकते हो। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका सही आंसर देखने को मिलेगा। Sumatra is quite closer to Greater Nicobar than Sri Lanka, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ पर ये समझ में आ चुका है। नाउ इसके साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।